हेलो बच्चों, मैं महेंद्र सिंह रोज टीम फिजिक्स CLC Sikar से। चलिए तो बच्चों आइए हम फिजिक्स इको का नाइन्थ पेपर डिस्कस करेंगे और इसमें जो टॉपिक हमने कवर किए हैं वो है thermal expansion, heat transfer, elasticity, surface tension and fluid mechanics. ठीक है बच्चों, तो चलो स्टार्ट करें। चलो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। The following four wire are made of the same material, which of the following have the largest extension when same tension is applied. देखो ये इलास्टिसिटी का एक क्वेश्चन है। तो देखो यंग्स मॉडुलस क्या होता है, longitudinal stress by longitudinal strain, strain. ठीक है, तो यहां से हम डेल एल को इधर देखेंगे तो del L is equal to क्या हो जाएगा, एफ एल ऊपर आ जाएगा, ये हो जाएगा। देखो आपको क्या बोला गया है, सेम टेंशन इज अप्लाइड, इसका मतलब फोर्स कांस्टेंट है, सेम मटेरियल है, इसका मतलब गामा भी सबके लिए क्या है, कांस्टेंट है। तो इसका मतलब एक्सटेंशन जो है, लंबाई में परिवर्तन जो है डेल एल, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ एक तो वायर के लेंथ के और इनवर्सली प्रोपोर्शनल हुआ उसके क्रॉस सेक्शन एरिया के। एरिया को हम डायमीटर के स्क्वायर की फॉर्म में रख सकते हैं, तो डेल एल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, एल बाई डायामीटर का स्क्वायर हम लोग कर देंगे। ठीक है, तो यहां से हम लेंथ की वैल्यू और डायमीटर की वैल्यू पुट करके चेक करेंगे कौन सा मैक्सिमम आएगा। तो लार्जेस्ट जो मिलेगा वो थर्ड के लिए मिलेगा। तो तार की लंबाई में 50 सेंटीमीटर लेंथ होगी और डायमीटर अगर 0.5 है, ये दोनों वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो डेल एल की वैल्यू क्या मिलेगी आपको, मैक्सिमम मिलेगी। ठीक है, चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो बच्चों, हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखो copper of fixed volume V is drawn into wire of length L. When this wire is subjected to a constant force, then extension produced in the wire is del L. Which of the following graph is a straight line? देखो एक कोई वॉल्यूम है वो कांस्टेंट है, V volume, ठीक है, उससे हमने एक L length का एक वायर बना रहे हैं, ठीक है, और इस पे एक कांस्टेंट फोर्स F लगा रहे हैं जिसकी की वजह से इसमें जो एक्सटेंशन हुआ है, इसकी लंबाई में परिवर्तन जो हुआ है वो कितना है, डेल एल है। ठीक है, तो ये भी बहुत अच्छा और लॉजिकल क्वेश्चन है।
Del L is equal to क्या होता है, F into L by gamma into A, ठीक है। अब देखो एक कांस्टेंट फोर्स लगाया F, ये तो कांस्टेंट है और ये भी क्या है, कांस्टेंट है, तो इसका मतलब del L L by A के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया। तो देखो वॉल्यूम को हम क्या बोल सकते हैं, V is equal to A into L नहीं बोल सकते क्या, ठीक है। तो यहाँ से अगर अपन बात करें A की, तो वो A क्या हो जाएगा, V by L नहीं हो जाएगा क्या। तो ये एरिया जो है वो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, रिप्लेस कर देंगे। तो del L is equal to क्या हो जाएगा, F into L by gamma into V by L, L ऊपर आ जाएगा तो एल स्क्वायर बन जाएगा। ये सब क्या है, कांस्टेंट। वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट बोला है ना, वॉल्यूम कांस्टेंट बोला है, इसका मतलब गामा और एफ पहले से ही कांस्टेंट है, तो del L directly proportional to क्या हो गया, एल स्क्वायर के हो गया। तो देखो एल स्क्वायर और अगर डेल एल के बीच में ग्राफ देखेंगे तो वो कैसा आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं, थर्ड पे, सॉरी थर्ड क्वेश्चन बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है। The approximate depth of an ocean is 2700 metre, the compressibility of water is K की वैल्यू आपको दे रखी है, देखो के की वैल्यू दे रखी है। के क्या होता है, वन बाई बीटा की वैल्यू होती है, बल्क मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो इसकी वैल्यू कितनी है, four point forty five point four into ten raise to power minus eleven pascal inverse, correct. Density of water rho आपको दे रखा है, कितना दे रखा है, ten raise to power three KG per metre cube. और the fraction com-, fractional compression of a water will be obtained at the bottom of the ocean. देखो आपको क्या देखना है, फ्रैक्शनल चेंज इन वॉल्यूम देखना है। तो बीटा इज इक्वल टू क्या होता है, अप्लाइड प्रेशर बाई या एक्सेस ऑफ प्रेशर हम बोल सकते हैं, डेल वी बाई वी। तो डेल वी बाई वी क्या हो जाएगा, पी बाई वी, और वन बाई बीटा को हम क्या बोल सकते हैं, के बोल सकते हैं। तो del V by V is equal to क्या हो जाएगा, के कंप्रेसिबिलिटी इनटू प्रेशर। तो के की वैल्यू हमारे पास है, के की वैल्यू कितनी है, 45.4 into ten to power minus eleven, और इनटू प्रेशर को हम क्या बोलेंगे, रो जी H, ठीक है। रो की वैल्यू हमारे पास है और जी की वैल्यू हम 10 पुट कर देंगे, एच की वैल्यू हमारे पास 2700 मीटर है ही। तो यहाँ से अगर अपन इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर जो आएगा वो कितना आएगा, 1.2 into ten S to power minus two आएगा, ठीक है। तो अपना फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। थर्ड का ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड में आ जाएगा आंसर फोर्थ, ठीक है। चलो तो अपन नेक्स्ट पे चलते हैं। Fourth, the bulk modulus of spherical object is beta. If it is subjected to uniform pressure P, the fractional decrease in radius. तो देखो del bulk modulus of elasticity, beta की डेफिनेशन से हम बीटा इज इक्वल टू क्या बोल सकते हैं, P by del V by V नहीं बोल सकते क्या? तो यहाँ से फ्रैक्शनल चेंज इन V जो है वो क्या हो जाएगा, प्रेशर बाई बीटा। अब देखो वॉल्यूम क्या होता है, V जो है स्पेयर है ना, स्पेरिकल जो बॉडी है उसका वॉल्यूम हो जाएगा four by three pi R cube. तो देखो यहाँ पे वॉल्यूम चेंज हो रहा है, डेफिनेटली उसकी रेडियस भी चेंज हो रही है। तो हम क्या करते हैं, इसका डिफरेंशिएशन कर देते हैं। तो dv by d r is equal to क्या हो जाएगा, four by three pi constant हो गया और इंटू are की पावर थ्री का क्या हो जाएगा, थ्री आर स्क्वायर हो जाएगा, करेक्ट। अब आप एक काम करो, इसमें आर से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो ये आर की पावर थ्री बन जाएगा। तो ये क्या बन गया देखो, four by three pi R की पावर थ्री, तो ये हो गया। और ये क्या हो जाएगा, three by R is equal to क्या हो गया, d V by d R हो गया। देखो इसको हम क्या बोल सकते हैं, वॉल्यूम नहीं बोल सकते क्या, इसको वॉल्यूम बोल सकते हैं। और ये इधर आ जाएगा तो ये d V by V is equal to कितना हो गया डियर, ये डी आर इधर आ जाएगा, three D R by R. तो यहाँ से हम ये बोल सकते हैं डी आर बाई are क्या है, फ्रैक्शनल चेंज इन रेडियस है। तो d R by R is equal to जो है वो कितना हो जाएगा, one by three into d V by V. देखो डी वी बाई we की वैल्यू हमारे पास पहले से है कितना, पी बाई बीटा। तो ये क्या हो जाएगा, पी बाई थ्री बीटा हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट जा रहा है, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है बच्चों। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इसका आंसर थर्ड, फोर्थ का थर्ड। नेक्स्ट चलते हैं अपन question number five. Two wire are made of same material and have the same volume. The first wire has cross section area A and second wire has cross section area 3A. If length of first wire is increased by del L on applying a force F, how much force is needed to stretch the second wire by same amount?
तो यहाँ पे देखो गामा is equal to क्या होता है, F into L by del L into A, यही होता है। देखो वॉल्यूम की फॉर्म में अपन रिप्लेस करेंगे किसको, एल को, क्योंकि क्रॉस सेक्शन एरिया की बात तो कर रहा है ये, लेकिन लेंथ की बात नहीं कर रहा है, वॉल्यूम की बात कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, लेंथ को रिप्लेस कर देते हैं। तो वॉल्यूम क्या होता है, एरिया इंटू एल होता है। तो एल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, we by ए हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से गामा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, F into V by del L into A square. ठीक है, अब देखो क्या बोला, सेम मटेरियल, गामा कांस्टेंट हो गया और सेम एक्सटेंशन मतलब ये भी कांस्टेंट और वॉल्यूम भी सेम है, इसका मतलब ये भी कांस्टेंट, इसका मतलब एफ बाई ए स्क्वायर क्या है, कांस्टेंट है। इसका मतलब हम यूँ बोलेंगे कि फोर्स जो रहेगा वो directly proportional to cross section area के रहेगा। तो देखो क्रॉस सेक्शन एरिया थ्राइस है, इसका मतलब फोर्स कितना लगाना पड़ेगा अपने को, 9 टाइम्स। तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अपना फिफ्थ का आंसर हो गया फोर्थ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 पे चलेंगे अपन। देखो question number 6, when a block of mass m is subject suspended by a long wire of length L, the length of wire become L plus small l. The elastic potential energy stored in the extended wire is. देखो ये क्या बोल रहा है, ये एक L length की वायर है, ये इसकी नेचुरल लेंथ है। जब इसके साथ में हम एक कैपिटल M मास का ब्लॉक हैंग करते हैं तो इसकी लेंथ में एक्सटेंशन होता है और ये कितना एक्सटेंशन हो जाता है, स्मॉल एल, और इसकी टोटल लेंथ जो है वो कितनी हो जाती है dear, L plus small L हो जाती है। ठीक है, तो अभी देखा जाए तो इसमें एक्सटेंशन कितना है, एल है, और इसका वायर का जो स्प्रिंग कांस्टेंट है, फोर्स कांस्टेंट है के, वो सपोज that के है, तो के इंटू एल किसके इक्वल हो जाएगा डियर, एम जी के इक्वल हो जाएगा। हो गया कि नहीं हो गया? अब देखो इसमें एक्सटेंशन एल है और इसका फोर्स कांस्टेंट हमें को पता चल गया कि कहाँ से, यहाँ से पता चल जाएगा के इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम जी बाई एल हो जाएगा। तो elastic potential energy U is equal to क्या होती है, के एक्स स्क्वायर बाई टू होती है। तो यहाँ से हम देखेंगे वन बाई यू की वैल्यू हो जाएगी one by two के की वैल्यू कितनी है, M G by L into X की जगह एल स्क्वायर रख रहे हैं ना हम लोग, तो एक एल से एक एल कैंसिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, M G L by two हो जाएगा। ये क्या हो गई, पोटेंशियल एनर्जी। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट जा रहा है, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो रहा है। ठीक है, तो सिक्स्थ का आंसर कौन सा हो गया डियर, फर्स्ट हो गया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। Question number seven, a wire of length L, area of cross section A is hanging from fixed support, the length of wire change to L1. When the mass m is suspended from its free end, the expression of Young's modulus. देखो यंग्स मॉडुलस क्या होता है, F into L by del L into A. ठीक है, पहले उसकी लेंथ, नेचुरल लेंथ जो थी वो L है, बाद में कितनी हो गई L1। तो यहां से हम बात करें del L, change in length कितना हो जाएगा, L1 minus L नहीं हो जाएगा क्या? तो ये वैल्यू यहाँ पे हम पुट करेंगे और अच्छा इससे मास m suspend किया है तो F की वैल्यू कितनी हो जाएगी डियर, F की वैल्यू mg हो जाएगी। तो ये वैल्यूज यहाँ पे पुट करते हैं तो m g L by del L की वैल्यू L1 minus L हो गई और इंटू ए। तो इसके अकॉर्डिंग ऐसा कौन सा आंसर है अपना, m g L by A into L one minus L one, L one minus L, second option correct हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन का कौन सा करेक्ट हो रहा है, सेवंथ हो रहा है। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं अपन। The wettability of a surface by a liquid depends primarily on, किसी सतह पृष्ठ पर किसी द्रव के से गीला होना मुख्यतः किस बात पर निर्भर करता है, पृष्ठ तथा द्रव के बीच स्पर्श कोण पे, एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है, The apparent coefficient of expansion of a liquid when heated in copper vessel is C. देखो गामा अपेरेंट क्या होता है, गामा अपेरेंट होता है gamma liquid minus gamma substance. ठीक है, तो देखो जब इसको कॉपर में हीट करते हैं ना तो इसका अपेरेंट कोएफिशिएंट कितना आता है, सी आता है। तो C is equal to क्या हो जाएगा, gamma liquid minus copper. Gamma किसका, कॉपर का करना पड़ेगा। If A is linear expansion of copper, A है इस कॉपर का, इसका मतलब वॉल्यूम एक्सपेंशन कोएफिशिएंट कितना हो जाएगा, थ्री टाइम्स हो जाएगा लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट के। तो यहाँ पे gamma liquid minus three into A हो जाएगा, ये सी के इक्वल हो गया, ये इधर आके प्लस हो जाएगा, gamma liquid is equal to क्या हो जाएगा, सी प्लस थ्री ए हो जाएगा। ठीक है कि नहीं है? Then देखो, when heated in silver vessel, silver vessel में हम इसको हीट करते हैं, गर्म करते हैं, तो इसका कितना आता है, एस। तो एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, गामा लिक्विड माइनस गामा किसका करेंगे, सिल्वर का करना पड़ेगा अपने को। ठीक है, आपको क्या चाहिए, then the linear coefficient of expansion of silver. तो गामा सिल्वर जो है वो कितना हो जाएगा, पहले तो ये देखते हैं अपन, ये इधर आके प्लस हो जाएगा, is equal to gamma liquid minus S हो जाएगा। ठीक है, गामा लिक्विड की हमारे पास वैल्यू है C plus three A minus S हो गया। ये तो गामा की वैल्यू है ना सिल्वर की, अल्फा चाहिए अपने को, तो अल्फा सिल्वर कितना हो जाएगा वन बाई थ्री, तो C plus three A minus S by क्या कर देंगे, थ्री कर देंगे, तो C plus three A, C plus three A minus S कौन सा सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अपना क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का सेकंड हो गया, टेंथ पे चलते हैं। Question number ten, A rectangular film of liquid is extended from this dimension to this dimension. If the work done is this, then value of a surface tension is. देखो रेक्टेंगुलर फिल्म है तो फिल्म के लिए क्या होती है, दो फ्री सरफेस होंगी। ठीक है, तो इसका मतलब work done W is equal to क्या लेना है आपको, T into two into del A लेना होगा आपको। ठीक है, क्योंकि दो फ्री सरफेस है इसमें ट्वाइस, तो एरिया ऑफ चेंज आपको देखना है, तो T is equal to क्या हो जाएगा, work done by two into A two minus A one कर देंगे।
तो देखो भाई यहाँ पे वर्क डन कितना है, three into ten raise to power minus four joule है, ठीक है, टू इंटू ए टू कितना हो जाएगा, four into five twenty, twenty into ten raise to power minus four हो जाएगा, सेंटीमीटर में है ना डायमेंशन दोनों, और ये माइनस फोर इंटू टू कितना हो जाएगा, eight into ten to power minus four, minus four ten to power common लेके इससे कैंसिल कर दो, ये कितना हो जाएगा three by two into twenty minus eight कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ये कितना हो जाएगा फोर, चलो तो ये कितना हो गया वन बाई एट हो गया, वन बाई एट हो गया, इसका मतलब zero point one two five. तो इसके अकॉर्डिंग अपना कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है वो क्या बोल रहा है, देखो three liquid of density rho one rho two rho three, rho one सबसे बड़ा है, ये वन है, उसके बाद में रो टू, और सबसे छोटा कौन है rho three. Having same value of surface tension, T भी सेम है, rise to the same height, H भी सेम है, three identical capillary, the angle of contact theta one and theta two. तो देखो H is capillary height is equal to H is equal to क्या होता है, two T cos theta by rho G R नहीं होता है क्या, where R is radius of capillary. तो यहां से देखो क्या क्या कांस्टेंट बोल रहा है, एच सेम है, सरफेस टेंशन सेम है, ठीक है, और cap, identical capillary means R भी सेम है, जी कांस्टेंट है ही। तो यहां से हम ये बोल सकते हैं कि कॉस थीटा बाई डेंसिटी जो है वो क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। इसका मतलब कॉस थीटा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो गया, रो। तो rho one, rho two, rho three. तो यहां से देखो रो वन ग्रेटर है, इसका मतलब कोस थीटा वन ग्रेटर होगा, कोस थीटा टू, और उस सबसे छोटा कौन रहेगा, कोस थीटा थ्री। देखो कैपिलरी हाइट राइज कर रहा है, इसका मतलब एक्यूट एंगल होगा डेफिनेटली। तो एक्यूट एंगल है एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट, तो डेफिनेटली अगर अपन बात करें थीटा वन, थीटा टू और थीटा थ्री की, ये zero to pi by two के बीच की कुछ वैल्यूज है, ये तो क्लियर हो गया। अब देखो एक चीज, जीरो से पाई बाई टू तक की अगर अपन बात करें फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो कोस थीटा की वैल्यू इंक्रीज नहीं डिक्रीज होती है जब हम थीटा को इंक्रीज करते हैं।
थीटा को अगर अपन इंक्रीज करते हैं तो कोस थीटा की वैल्यू क्या होती है डियर? डिक्रीज होती है। इसका मतलब ये सबसे ग्रेटर वैल्यू है तो ये एंगल थीटा वन सबसे स्मॉलर रहेगा, तो थीटा वन सबसे छोटा होगा, फिर थीटा टू और फिर थीटा थ्री, ठीक है। और इनकी वैल्यू जो रहेगी वो पाई बाई टू से जीरो के बीच में कुछ वैल्यूज रहेंगी। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है डियर? फर्स्ट आंसर करेक्ट हो रहा है, ठीक है। चलो तो ये इक्वल वाला जीरो से पाई बाई टू तक कोई भी वैल्यू आ सकती है, ठीक है। तो फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अपन देखते हैं, देखो twelve, A soap bubble having radius 1 mm blown from a detergent solution having a surface tension, surface tension की वैल्यू हमारे को दे रखी है। The pressure inside the bubble equal at a point Z naught below the free surface of water in container, taking G is equal to G, this G की वैल्यू 10 दे रखी है, डेंसिटी ऑफ वाटर दे रखी है। चलो देखो ये एक कोई सोप बबल है, इसके लिए excess of pressure del P जो है वो कितना मिलेगा आपको, फोर टी बाई are मिलेगा। कितना मिलेगा, फोर टी बाई are. और ये किसके इक्वल है, जेड नॉट फ्री सरफेस से, यहां से जो प्रेशर एक्सेस ऑफ प्रेशर है उसके इक्वल रहेगा, ठीक है। क्यों भाई, यहां पे पी नॉट है और यहां पे प्रेशर क्या है, पी इन। तो पी इनसाइड जो रहेगा वो कितना रहेगा, P naught plus forty upon में आर। और यहां पे प्रेशर मान लो फ्री सरफेस पे पी नॉट है, तो यहां पे प्रेशर क्या रहेगा, P naught plus rho G into H की वैल्यू कितनी है, जेड नॉट। तो ये दोनों प्रेशर क्या है, सेम है, एब्सोल्यूट प्रेशर। इसका मतलब देखो पी नॉट में ये एक्सेस ऐड कर रहे हैं तो ये एक्सेस और ये दोनों क्या हो गए, सेम हो गए, सेम हो गए। इसका मतलब forty by R is equal to क्या हो जाएगा, रो जी जेड नॉट, ठीक है। फोर इंटू टी की वैल्यू कितनी है जी, टी की value two point five into ten to power minus two divide by R की वैल्यू क्या है, one into ten to power minus three कर देंगे, एम एम दे रखा है ना। और रो की वैल्यू कितनी दे रखी है, रो की वैल्यू दे रखी है ten to power three into ten into Z naught, correct. देखो पावर माइनस थ्री से ये माइनस टू कैंसिल हो जाएगा और एक पावर ऊपर आके इस पॉइंट को खत्म कर देगी, ठीक है। तो ये कितना हो गया, हंड्रेड हो गया, तो हंड्रेड से एक जीरो कैंसिल और ये दो टेन पावर टू बचेगा, तो इसको कैंसिल कर दिया। Z naught is equal to क्या हो जाएगा, one by hundred means one centimetre अपना आंसर हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन।
ट्वेल्व में कौन सा आंसर आ रहा है? फर्स्ट आ रहा है। Thirteen, A capillary tube of radius R is immersed in water and rise into a height h. The mass of a water in capillary is 5 gram. Another capillary tube radius 2r is immersed in water. Mass of water that will rise in this tube. एक की आर त्रिज्या की कोई केस नली है, वो किसी पानी में, वाटर में डूबी हुई है, वो कित, उसमें कितनी हाइट तक, एच हाइट तक उठ रहा है जब उसकी रेडियस are है। तो आपको पता है हाइट एच जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वन बाई are के, ठीक है। तो देखो रेडियस ट्वाइस करेंगे, इसका मतलब एच डैश जो है वो कितनी हो जाएगी, एच बाई टू हो जाएगी, when r dash is equal to two R. जब रेडियस ट्वाइस करेंगे तो हाइट टू आर हो जाएगी। अब क्या कह रहा है ये, देखो पहले जो मास था वो क्या हो जाएगा, डेंसिटी रो इंटू वॉल्यूम हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, rho into H into pi R square. Clear है, ये एम हो गया। एम डैश कितना हो जाएगा, rho into H dash into pi R dash का स्क्वायर, तो ये rho H by two into pi into two R का स्क्वायर मतलब फोर are square. ये कितना हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टू बचेगा, तो ये क्या हो जाएगा, two rho into H into pi R square. ये क्या है, एम की वैल्यू नहीं है क्या, तो एम डैश जो है वो कितना हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ एम हो जाएगा। तो ट्वाइस ऑफ एम पहले फाइव ग्राम था, अब कितना हो जाएगा, टेन ग्राम हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्टीन में फर्स्ट आंसर करेक्ट जा रहा है। Next question number fourteen. Question number fourteen क्या बोल रहा है, देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन बड़ा अच्छा और लॉजिकल क्वेश्चन है। A wind with speed 40 meter per second blow parallel to the roof of a, a house. The area of roof is, area कितना दे रखा है, 250 meter square, correct. Assuming that pressure inside the house is P inside कितना है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर P note के इक्वल है, ठीक है, atmospheric pressure. The force exerted by wind on the roof and the direction of force will be. देखो ये छत है, ये कोई घर की अपनी रूफ है। यहाँ पे प्रेशर क्या है, पी नॉट है। यहाँ पे वेलोसिटी क्या है, जीरो है। लेकिन यहाँ पे वेलोसिटी कितनी दे रखी है आपको, 40 दे रखी है। और यहाँ पे प्रेशर क्या है, पी वन प्रेशर है। ठीक है, तो एक चीज मुझे बताओ, डेल पी जो होगा वो क्या हो जाएगा, one by two rho V two square minus V one square कर देंगे हम लोग। अंदर की वेलोसिटी जीरो है तो यहाँ पे del P is equal to कितना आ जाएगा, one by two rho into V. Rho कितना है, डेंसिटी 1.2, तो इसकी वैल्यू अपन पुट कर देते हैं। देखो 1.2 इंटू 40 स्क्वायर माइनस जीरो, तो ये कितना हो जाएगा, 1.2 इंटू 1600 बाई टू, एक पॉइंट से एक पॉइंट कैंसिल हो जाएगा और ये 2 से ये क्या हो जाएगा 80। ठीक है, तो 80 इंटू ट्वेल्व हो गया। अब देखो वेलोसिटी ज्यादा कहां पर है, यहां पर, इसका मतलब यहां पे प्रेशर क्या रहेगा, कम रहेगा, और यहां पे प्रेशर क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा। ठीक है, तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर एक फोर्स लगेगा तो एफ किधर लगेगा, ये यहाँ पे क्या रहेगा, हाई प्रेशर, वेलोसिटी जहां पे ज्यादा होती है वहां पे प्रेशर कम होता है, और यहाँ पे क्या है, लो प्रेशर है, तो इधर की तरफ फोर्स लगेगा। तो एफ की वैल्यू क्या होती है, F is equal to del P into क्या कर देंगे, एरिया कर देंगे। तो डेल पी कितना है, डेल पी की वैल्यू हमारे पास आई 12 इंटू एटी इंटू एरिया कितना है 250। तो इसकी अप्रोक्सीमेट जो वैल्यू आएगी वो हम कैलकुलेट करके देखते हैं। देखो two four double zero double zero, तो ये कितना आ जाएगा, two point four into ten S to power five newton आ जाएगा। ठीक है, किधर की तरफ, अपवर्ड डायरेक्शन में। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा डियर, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं अपन। देखो क्वेश्चन नंबर 16, 15, sorry question number 15, question number 15, two non mixing liquid of density rho and n rho where n is greater than 1 are put into container. The height of each liquid is h. A liquid A solid cylinder of length L and density D is put in this container. The cylinder float with its axis vertical and length P into L, P is less than 1. In the denser liquid, the density D is equal to. देखो क्या कह रहा है, कुछ ऐसा कह रहा है इसमें, ये कोई कंटेनर है, ये कोई पात्र है, इसमें दो लिक्विड भरे हुए हैं। तो आपको पता है डेंसर जो लिक्विड होता है जिसकी डेंसिटी ज्यादा होती है वो नीचे रहेगा, इसका मतलब n into रो कहाँ रहेगा, यहां पे रहेगा। और ऊपर वाला जो लिक्विड है उसकी डेंसिटी कम है, कितनी रो है, तो ये कहाँ रहेगा, ऊपर रहेगा। ठीक है, इसमें देखो एक सिलेंडर है, ये सॉलिड सिलेंडर है, ये सॉलिड सिलेंडर यहां पे वर्टिकल एक्सिस, इसका यहां पर वर्टिकल एक्सिस है, ये देखो, और ये क्या कर रहा है, फ्लोट कर रहा है, तैर रहा है यहाँ पे। इसका मतलब इसका वर्टिकल इक्विलिब्रियम है। और देखो cylinder float with its axis vertical and length P into L, यहां पे कितनी है, P into L है, तो बाहर की तरफ कितनी हो जाएगी, one minus P into L नहीं हो जाएगी क्या, हाँ है ना। तो देखो इसका वर्टिकल इक्विलिब्रियम बनाएंगे अपन ऊर्ध्वाधर साम्य, वर्टिकल इक्विलिब्रियम। तो वर्टिकल इक्विलिब्रियम में आप क्या करेंगे, इसके ऊपर डाउनवर्ड्स इसका वेट रहेगा और अपवर्ड डायरेक्शन में क्या रहेगा डियर, इस पे अपथ्रस्ट रहेंगे, one liquid and upthrust due to two liquid. दो लिक्विड में इमर्ज्ड है ना, इसका मतलब दोनों की वजह से इसके ऊपर अपथ्रस्ट रहेगा। तो यहां पे देखो W क्या हो जाएगा, m into G is equal to upthrust V immersed in 1 into rho liquid 1 into G plus V immersed in 2 into rho liquid 2 into G। इसको मास को क्या बोल सकते हैं, वॉल्यूम इनटू डेंसिटी। तो डेंसिटी इसकी कितनी है, D है। The density D is equal to, हाँ देखो सिलेंडर की डेंसिटी कितनी दे रखी है, D दे रखी है, तो D into इसका क्रॉस सेक्शन एरिया जो है सपोज that uniform है वो A ले लो, तो A into L into G, तो ये डेंसिटी, ये वॉल्यूम और ये G। ये वॉल्यूम कितना हो जाएगा इमर्स्ड लिक्विड वन में, तो लिक्विड वन में क्या है, P into L ठीक है, इंटू ए हो जाएगा। और लिक्विड की डेंसिटी कितनी है, एन इंटू रो हो जाएगा, इंटू क्या कर देंगे, जी, प्लस ये क्या हो जाएगा, one minus P into L, ठीक है, और इंटू ए कर देंगे और इंटू रो करेंगे और इंटू क्या हो गया, जी। दूसरे वाले लिक्विड की जो डेंसिटी है वो क्या है डियर, रो है। तो देखो जी से पहले तो जी को कैंसिल कर दो, ठीक है, और फिर ए और एल को ए और एल से कैंसिल कर दो, कॉमन लेके कैंसिल कर दिया, ठीक है। तो d is equal to क्या बच गया हमारे पास, यहाँ पे देखो n into rho into P हो गया एक तो, ठीक है, और ये प्लस ये क्या हो जाएगा, rho into minus P into क्या हो जाएगा, रो हो जाएगा, ठीक है। तो ये P वाली टर्म से हम क्या करते हैं, P common ले लेते हैं इन दोनों से। तो P common लेंगे तो यहाँ पे तो बचेगा n into रो और यहाँ पे क्या बचेगा, माइनस वन, और ये प्लस क्या हो गया, रो हो गया, ठीक है कि नहीं है, सॉरी यहाँ पे देखो रो भी तो बचेगा, ठीक है कि नहीं है। अब देखो आप क्या करो, इससे पूरे से d is equal to क्या हो जाएगा, रो को कॉमन ले लो, तो रो को कॉमन लेंगे तो यहां से रो चला जाएगा, यहां से रो चला जाएगा और यहां से रो चला जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, P into n minus one plus one और इंटू क्या हो जाएगा, रो। तो P into n minus one plus one into rho, P into n minus one plus one into rho. अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 15 का अपना आंसर आ रहा है थर्ड करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 पे चलते हैं। देखो, a U tube with both end open to the atmosphere is partially filled with water and oil, which is immiscible with water, is pumped into one side until it stand at a distance of 10 millimeters above the water level on the other side. Meanwhile, water rise by 65 millimeters from its original level. देखो ये यूट्यूब था, इनिशियली वाटर लेवल जो था ये था, इसमें जब ऑयल हम यहाँ पे हम भरेंगे तो ये जो ऑयल जो है वो जैसे जैसे नीचे जाएगा वैसे वैसे इधर ये राइज करेगा। तो इसने बोला कि ये 65 mm राइज कर रहा है, इसका मतलब ये यहाँ से कितना 65 ही नीचे आया है, ठीक है कि नहीं है। अब देखो ये जो लेवल है ये बाउंड्री सरफेस हो गई, यहाँ पे इससे ऊपर ऑयल है, ये वाटर है, तो ये दोनों पॉइंट हम क्या ले लेते हैं, वाटर में रखते हैं। तो इसकी हाइट जो है वो कितनी हो गई 65 और 65 130, और इसकी हाइट कितनी हो गई ये 10 है, मैं तो 10 इसमें और ऐड कर देंगे ये 140। तो देखो rho one H one is equal to क्या होता है, रो टू एच टू नहीं होता है क्या? रो वन कितना हो जाएगा, रो वन हमें कैलकुलेट करना है रो ऑयल, और इसकी हाइट कितनी है 140 M M is equal to rho two कितना है 1000 इंटू 130। तो इसको हम रो ऑयल को देखेंगे तो कितना आएगा 130 इंटू 1000 डिवाइड बाई 140। तो रो ऑयल कितना हो जाएगा 928 आ जाएगा। तो इसका इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो question number 17, small sphere of radius r falls fall from rest in the viscous liquid. As a result, heat is produced due to viscous force. The rate of production of heat when sphere attain its terminal velocity. देखो जब भी टर्मिनल वेलोसिटी की बात कर रहे हैं अपन, तो टर्मिनल वेलोसिटी क्या हो जाती है, कांस्टेंट हो गई है। ठीक है, वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई है तो विस्कस फोर्स F जो होता है वो कितना होता है, 6 पाई नीटा आर इंटू we. जब वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई है तो फोर्स भी क्या हो गया है, कांस्टेंट हो गया। तो कांस्टेंट फोर्स की पावर अगर अपन देखेंगे तो पावर P is equal to क्या होता है, F into we नहीं होता है क्या? तो F क्या हो गया, देखो F डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है R और VT के, तो R into VT, ठीक है, और एक ये VT और हो जाएगा, तो R डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया R into VT square. अब देखो टर्मिनल वेलोसिटी VT जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आर स्क्वायर के, स्फीयर की रेडियस के स्क्वायर के, तो आर की पावर 2 का 2 और 2 इंटू 2 कितना हो जाएगा 4, 4 1, तो पावर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी आर की पावर 5 के। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट जा रहा है, फर्स्ट आंसर करेक्ट जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 का फर्स्ट हो गया, क्वेश्चन नंबर 18 पे चलते हैं। देखो a small hole of a area of cross section 2 mm square. देखो एरिया कितना है, एरिया जो है वो टू एम एम स्क्वायर है, तो इसका मतलब ये two into ten to power minus six हो जाएगा metre square. Is present near the bottom of fully filled open tank of height 2 m meter. देखो ये कोई टैंक है, इसमें कितनी हाइट तक वाटर भरा हुआ है, 2 मीटर तक। H is equal to कितना हो गया, 2 metre. Taking g is equal to 10 meter per second square, the rate of flow of water through the open tank. तो यहाँ पे वेलोसिटी v जो होगी वो v is equal to क्या हो जाएगी, रूट टू जी एच हो जाएगी। तो वॉल्यूम फ्लो रेट Q जो होता है वो क्या होता है, A into V नहीं होता है क्या, A कितना हो गया two into ten to power minus six into two into G की वैल्यू टेन इंटू टू, तो ये कितना हो जाएगा फोर, फोर रूट से बाहर आएगा तो two, four into root ten into ten to power minus six, तो ये कितना हो जाएगा, रूट टेन की वैल्यू थ्री पॉइंट समथिंग, तो फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा twelve point six into ten to power minus six से, तो एटीन में कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, थर्ड वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 अपन देखते हैं। The velocity of a small ball of mass m and density d and dropped in a container filled with a glycerine become constant after some time. If the density of glycerine is d by 2, then viscous force acting on ball is. देखो ये क्या है, ग्लिसरीन कोई लिक्विड है, इसमें क्या कर रहा है, एक ये स्मॉल बॉल है वो गिर रहा है ऐसे। जब ये कांस्टेंट वेलोसिटी से वीटी से मूव कर रहा है नीचे की तरफ, इसका मतलब इसके ऊपर नेट फोर्स क्या हो गया है, जीरो हो गया है, और नेट एक्सेलरेशन भी क्या हो गया है, इस पे जीरो हो गया है। तो इस पे वेट W और ऊपर की तरफ क्या रहेगा, एक तो अपथ्रस्ट फोर्स रहेगा और एक विस्कस फोर्स रहेगा। ये दोनों किसके इक्वल हो जाएँगे, इसके इक्वल हो जाएँगे। चलो तो F viscous plus F up, F up V immersed into rho liquid into G होता है, और ये क्या हो जाएगा, V into D into G. ठीक है, चलो तो F V is equal to क्या हो जाएगा, ये V into D को हम M capital M G भी रख सकते हैं, माइनस V को क्या रख सकते हैं, M by D। ठीक है, और इसको क्या रखेंगे, D by two into क्या हो गया, G।
रो लिक्विड जो है वो क्या है, इसकी वैल्यू डी बाई टू दे रखी है ना ग्लिसरीन की, तो ये एम जी बाई टू, तो ये क्या हो गया एम जी बाई टू हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 19 में अपना कौन सा करेक्ट आंसर जा रहा है, फोर्थ जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 पे चलते हैं अपन। देखो 20 क्या बोल रहा है, a copper rod of length 88 centimetre and an aluminium rod of a unknown length have their increase in length independent of a increase in temperature. The length of aluminium of a rod is. देखो क्या कह रहा है, ये बड़ा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। ये कोई दो रोड है, ठीक है, इन दोनों की लेंथ कुछ डिफरेंट है। अभी इन दोनों की लेंथ में ये डिफरेंस है ना, ये डेल एक्स का डिफरेंस है, ये डेल एक्स का डिफरेंस जो है वो चेंज नहीं होता है। अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे डेफिनेटली इसकी लेंथ भी इंक्रीज होगी, इसकी लेंथ भी इंक्रीज होगी, लेकिन इनका इंक्रीमेंट कुछ ऐसा होगा कि इनका जो दोनों की लेंथ का जो नेट डिफरेंस है वो चेंज नहीं हो रहा है। ये चेंज तब नहीं होगा जब दोनों की चेंज इन लेंथ क्या रहेगी डियर, सेम रहेगी। Del L one is equal to del L two. बात समझ में आई? तो डेल एल क्या होता है, अल्फा इंटू एल, तो alpha one L one into change in temperature delta theta, और ये alpha two L two into delta theta. अच्छा, चेंज इन टेम्परेचर दोनों के लिए क्या रखेंगे अपन, वेरिएशन सेम ही रख रहे हैं, तो डेल्टा थीटा से डेल्टा थीटा कैंसिल हो गया। तो यहां से अल्फा एक तो क्या है copper into L copper is equal to alpha किसका, एल्यूमिनियम का इंटू लेंथ एल्यूमिनियम की। तो लेंथ एल्यूमिनियम कितनी हो जाएगी dear, alpha C U into L C U divide by क्या हो जाएगा, अल्फा एल्यूमिनियम। तो अल्फा कॉपर का कितना दे रखा है, 1.7 into ten to power minus five into length कितनी दे रखी है 88, डिवाइड बाई कितना हो जाएगा 2.2 into ten to power minus five, minus five से ये माइनस फाइव कैंसिल हो जाएगा। इसको मल्टीप्लाई करके डिवाइड करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी लगभग 68 सेंटीमीटर। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है, 20 में सेकंड आंसर करेक्ट जा रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 अपन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है, a piece of iron is heated in a flame, it's first become dull red, then become reddish yellow, finally turn to white hot. The correct explanation for above observation is possible. देखो आपको एक चीज बताया, वीन से डिस्प्लेसमेंट लॉ।
इसका आंसर कौन सा रहेगा? Wien's displacement. Wien's displacement law क्या बोलता है? लैम्बडा मैक्स और टेम्परेचर, एब्सोल्यूट टेम्परेचर टी का जो प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है? कांस्टेंट होता है। ठीक है, तो यहाँ से हम ये बात करेंगे कि लैम्बडा एम जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा वन बाई टी के। टी इंक्रीज होगा तो लैम्बडा क्या होगा? डिक्रीज होगा। तो रेडिश ब्लू पहले हाईएस्ट वेवलेंथ थी, फिर जैसे जैसे इसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा वेवलेंथ डिक्रीज होते जा रही है। सही बात है कि नहीं है? तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलो हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं अपन। देखो, certain quantity of water cool from 70 degree to 60 degree in first 5 minute. देखो 70 डिग्री सेंटीग्रेड टू 60 डिग्री सेंटीग्रेड तक टाइम कितना लगता है? 5 मिनट लगता है। ठीक है, और 60 डिग्री सेंटीग्रेड टू 54 तक चेंज होने में कितना टाइम लग रहा है? 5 मिनट। ठीक है, in next 5 minute the temperature of body surrounding is, surrounding temperature आपको देखना है। क्या देखना है? Surrounding temperature. तो देखो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग के अकॉर्डिंग अपन इक्वेशन बनाए इस इंटरवल के लिए, तो क्या हो जाएगा? T one minus T two upon में two T is equal to K constant T one plus T two by two minus T naught. ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो क्या हो जाएगा? 70 माइनस सिक्सटी क्या हो जाएगा? 10, 70 माइनस सिक्सटी बाई फाइव मिनट लगाना, और ये क्या हो गया के, और ये क्या हो जाएगा 70 प्लस 60 कितना हो जाएगा? 130 बाई टू सिक्सटी फाइव माइनस T naught. ठीक है, तो ये 10 बाई फाइव कितना हो जाएगा? 2 is equal to K into sixty five minus T naught हो जाएगा। टी नॉट क्या है? सराउंडिंग का टेम्परेचर है। क्लियर। अब देखो नेक्स्ट इंटरवल के लिए एक इक्वेशन और बनाते हैं अपन। तो 60 माइनस फिफ्टी फोर, 60 माइनस फिफ्टी फोर कितना हो जाएगा? 6। तो ये six by five is equal to क्या हो जाएगा? के, और ये कितना हो जाएगा? 154, तो ये 57 माइनस टी नॉट। ठीक है, तो ये इक्वेशन नंबर 1 थी, ये इक्वेशन नंबर क्या है? 2। हम लोग क्या करते हैं, 1 में 2 से डिवाइड करते हैं। 1 में 2 से डिवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा? टू बाई सिक्स, और ये 5 ऊपर आ जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? टेन बाई सिक्स, और के से के क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? Sixty five minus T naught by क्या हो जाएगा? 57 माइनस टी नॉट, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा 3 और ये क्या हो जाएगा 5। तो देखो इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा 57 माइनस टी नॉट, इसको 5 से मल्टीप्लाई कर दो और इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 65 माइनस टी नॉट, ठीक है। अब देखो इसको अगर आगे अपन सॉल्व करते हैं तो टी नॉट की जो वैल्यू आएगी वो टी नॉट की वैल्यू कितनी आएगी, 45 डिग्री सेंटीग्रेड आ जाएगी, ठीक है। तो 45 डिग्री सेंटीग्रेड अपना कौन सा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट आंसर। टी नॉट की वैल्यू ऑफ 45 डिग्री, सॉरी 45 डिग्री सेंटीग्रेड आएगी। 45 के अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो रहा है। तो 22 के अंदर जो अपना आंसर आ रहा है वो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 पे अपन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 क्या बोल रहे हैं, the two end of a metal rod are maintained at temperature 10 degree centigrade and 110 degree centigrade. देखो ये क्या है, एक रोड है, अभी इसके अक्रॉस टेम्परेचर जो है 110 और ये 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो डेल टी जो है टेम्परेचर डिफरेंस वो कितना होगा, 10 डिग्री सेंटीग्रेड, और इसका रेजिस्टेंस क्या है, आर है। The rate of heat flow in rod is found to be 4 joule. तो एच हीट फ्लो रेट क्या होती है, डेल टी बाई are नहीं होती है क्या, ये कितनी है, 4 है। If the end are maintained at temperature at same rod है, आर चेंज नहीं किया हमने, और अभी जो टेम्परेचर मेंटेन कर रहे हैं इसके एंड का वो कितना है, 210 और 200 है। तो टेम्परेचर डिफरेंस डेल टी अभी क्या इतना है, 10 है, और रेजिस्टेंस आर है ही, तो इसका मतलब एच जो है वो क्या होती है, डेल टी बाई are होती है। एब्सोल्युटली टेम्परेचर कितना है एंड का ये अपने को नहीं देखना है, अपने को टेम्परेचर डिफरेंस देखना है। टेम्परेचर डिफरेंस सेम है, इसका मतलब हीट फ्लो रेट सेम रहेगी क्योंकि रेजिस्टेंस क्या रहेगा सेम ही तो है, रोड हमने चेंज ही नहीं करी है। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट जा रहा है, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो 23 का फर्स्ट आंसर करेक्ट हो गया। नेक्स्ट से 24 पे चलते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है, on observing light from 3 different star. देखो 3 स्टार हैं, एक के पी है, एक पी है, एक आर है और एक क्या है, क्यू। देखो intensity of violet colour, violet colour किसमें है ज्यादा, Maximum in spectrum of P. P के अंदर वॉयलेट के लिए लैम्डा मैक्स आ रहा है और आर के लिए क्या आ रहा है, ग्रीन, इसमें ग्रीन कलर आ रहा है, और क्यू में क्या आ रहा है, रेड कलर आ रहा है। ठीक है, तो अगर हम लैम्डा मैक्स की बात करें तो इनका ऑर्डर क्या रहेगा, लैम्डा पी, लैम्डा आर और ये लैम्डा किसका है, क्यू का। ये कौन सी है, लैम्डा मैक्स का ऑर्डर है, तो सबसे बड़ी वेवलेंथ ये रहेगी और स-, उसके बाद में ये, और सबसे छोटी पी की। तो इसका टेम्परेचर क्या है, टी पी, इसका टेम्परेचर क्या है, टी आर, और इसका टेम्परेचर क्या रहेगा, क्यू। देखो वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या बोलता है, lambda M is directly proportional to one by T. Absolute temperature के इनवर्सली प्रोपोर्शनल हम इसको बोल सकते हैं, या वन बाई टी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोलेंगे, एक ही बात है। तो यहाँ से हम ये बोलें कि अगर ये ऑर्डर वेवलेंथ लैम्डा मैक्स का ऑर्डर है तो इसका अपोजिट ऑर्डर कर देंगे हम किसका, टेम्परेचर का। तो टेम्परेचर सबसे ज्यादा किसका हो जाएगा, पी का, फिर आर का, फिर सबसे कम टेम्परेचर किसका रहेगा, क्यू का। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट जा रहा है, थर्ड आंसर करेक्ट जा रहा है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 क्या बोल रहा है, a black body is at a, a temperature of 5760 kelvin. एक बॉडी है, उसका टेम्परेचर कितना है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर आपको बता रखा है टी इज इक्वल टू क्या है, 5760 केल्विन। ठीक है, the energy radiation emitted by body at wavelength 250 is U1, 550 nanometer is U2 and 1000 nanometer is U3। Wien's displacement law के अकॉर्डिंग यहाँ पे बी की कांस्टेंट की वैल्यू आपको दे रखी है। Which of the following is correct? चलो तो देखो वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या बोलता है, lambda m into T is equal to क्या होता है, बी होता है। ठीक है, तो यहाँ से अगर अपन देखना चाहें तो आपको पता है लैम्डा एम जो हमारे पास मिलेगी वो क्या मिलेगी, बी बाई टी मिलेगी। क्या मिलेगी, बी बाई टी। तो यहाँ से हम देखेंगे बी की वैल्यू आपको दे रखी है कितनी होती है, two point eight eight into ten S to power six into ten S to power minus nine. क्यों, नैनो है ना, तो ये नैनो को हमने मीटर में कन्वर्ट कर दिया तो ये मीटर इंटू केल्विन में वैल्यू हो गई। और टेम्परेचर कितना दे रखा है हमारे पास, 5760, ठीक है, तो देखो हम एक काम करते हैं, ये 288 है, इसको आप एक काम करो टू एट एट जो है ऐसे रख सकते हो और इसका पावर ये हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो और हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, इसका मतलब ये टेन टू पावर टेन और ten to power minus eleven हो जाएगी। या फिर इसको आप क्या रख सकते हो, fifty seven six zero into ये इससे कैंसिल हो जाएगा, कितने टाइम्स, ट्वेंटी टाइम्स, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, फाइव हो गया और ये फाइव, इसको हम क्या लिख सकते हैं, टेन टू पावर फाइव है ना, टेन टू पावर फाइव को हम क्या रख सकते हैं, ten into ten to power four, और इसमें से माइनस हो जाएगा इलेवन में से तो कितना हो जाएगा, माइनस सेवन हो जाएगा, और बाई क्या है टू, टू से कैंसिल हो जाएगा फाइव, तो आप इसमें क्या कर सकते हो, five hundred into ten to power minus nine कर सकते हो। तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है लैम्बडा मैक्स का वो कितना आ रहा है, फाइव हंड्रेड नैनोमीटर आ रहा है। इसका मतलब सबसे ज्यादा जो वैल्यू रहेगी लैम्बडा मैक्स के कोरस्पॉन्डिंग वो कितनी है, फाइव हंड्रेड नैनोमीटर। तो इसके अकॉर्डिंग, इसके कोरस्पॉन्डिंग you to सबसे ज्यादा रहेगा, तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, अपना आंसर करेक्ट जा रहा है, थर्ड आंसर करेक्ट हो रहा है। ठीक है, तो थर्ड आंसर हो जाएगा इसका ट्वेंटी फाइव का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स अपन देख रहे हैं। Two bodies identical are made of a material for which the heat capacity is increased with the temperature. One of these is at a, देखो एक बॉडी है ये और दूसरी बॉडी ये, आइडेंटिकल है साइज में ये, लेकिन ये हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे है और ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पे है। ठीक है, अब देखो यहां पर हम बात करें इसका टेम्परेचर ज्यादा है तो इसकी कैपेसिटी, हीट कैपेसिटी C1 और C2 हम कंसीडर कर रहे हैं, डिफरेंट कंसीडर करेंगे, तो C1 जो रहेगी वो क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी क्योंकि इसका टेम्परेचर ज्यादा है, तो हीट कैपेसिटी ज्यादा होगी। इसका मतलब अगर इन दोनों की हीट कैपेसिटी सेम होती तो इन दोनों को अगर अपन कांटेक्ट में रहते तो जो चेंज इन टेम्परेचर जो रहता वो सेम हीट जो एक ये हॉट बॉडी जो है हीट रिलीज करेगी और ये कूल बॉडी जो है अब्जॉर्ब करेगी। सेम अमाउंट हीट ये जितनी रिलीज कर रही है वो अगर एब्जॉर्ब करेगी तो डेफिनेटली दोनों में चेंज इन टेम्परेचर क्या रहता, सेम रहता है। लेकिन ये तो तभी हो सकता है ना जब भी इन दोनों की हीट कैपेसिटी सेम होती, लेकिन हीट कैपेसिटी क्या है इनकी, डिफरेंट है। डिफरेंट है इसका मतलब इसमें चेंज इन टेम्परेचर क्या मिलेगा, कम मिलेगा, और इसमें चेंज इन टेम्परेचर क्या मिलेगा, ज्यादा, क्योंकि इसकी हीट कैपेसिटी क्या है, कम है। ठीक है, तो हीट देखो del Q is equal to क्या होता है, H into delta T हम बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं, ये क्या हो गई हीट कैपेसिटी। तो जिसकी हीट कैपेसिटी ज्यादा होगी उसका टेम्परेचर में वेरिएशन कम मिलेगा। ठीक है, तो इसका मतलब है अपना आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 की बात करेंगे। Question number 27, any body cool from a temperature 3T to 2T in 10 minute. The room temperature is T. Assume that Newton's law of cooling is applicable, the temperature of body at the end of next 10 minute. ठीक है, तो यहां से हम देख रहे हैं कि 3T से 2T तक कितने टाइम में, 10 मिनट में चेंज हो रहा है, और T नॉट जो सराउंडिंग का टेम्परेचर है वो डियर कितना है, T है। अब आगे बात कर रहे हैं अपन, assume that Newton's law of cooling follow कर रहा है, एप्लीकेबल है, तो 10 मिनट बाद में टेम्परेचर कितना होगा, तो 2T से फाइनल टेम्परेचर कितना हो गया है, TF हो गया है, इसमें भी कितना टाइम लग रहा है, 10 मिनट लग रहा है। ये हमारे को चाहिए, तो हम न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग लगा देते हैं। तो क्या होता है, T1 minus T2 by time T is equal to K T1 plus T2 by two minus T naught. यही होता है न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग के अकॉर्डिंग। इस इक्वेशन में वैल्यूज पुट करेंगे दोनों इंटरवल के लिए, तो इसमें क्या हो जाएगा, T by ten, three T minus two T क्या हो जाएगा, T, और by ten is equal to क्या हो जाएगा, K, और ये three plus two five, five by two, five T by two हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा, T हो जाएगा, करेक्ट। टी नोट की वैल्यू कितनी बता रखी है, T बता रखी है ना, तो ये कितना हो जाएगा, K into three T by two हो जाएगा, और ये T बाई टेन हो गया। तो यहां से देखो ये T की वैल्यू कैंसिल कर दें आप, T से ये 5 हो जाएगा, तो ये 3 इधर आ जाएगा, तो K की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई डियर, वन बाई फिफ्टीन आ गई। कितनी आ गई, वन बाई फिफ्टीन। अब इस नेक्स्ट इंटरवल के लिए हम क्या करते हैं, ये इक्वेशन बनाते हैं, तो क्या हो जाएगा, two T minus T final upon में क्या करेंगे, टेन is equal to K की वैल्यू वन बाई फिफ्टीन रखेंगे आप लोग, और ये क्या हो जाएगा, two T plus T F by क्या कर देंगे, two minus T. T naught की वैल्यू क्या है, टी है ना, यस। तो देखो ये क्या हो जाएगा, टू टाइम्स, और ये क्या हो जाएगा, थ्री टाइम्स। ठीक है, फाइव से कैंसिल हो गया, तो ये two T minus T final upon में two is equal to one by three, और ये क्या हो जाएगा, टू एलसीएम ले लो, तो ये two T plus T final minus two T by क्या हो जाएगा, टू और ये टू से टू कैंसिल कर दो, टू टी से टू टी कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से ये थ्री इधर आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, sixty minus three T F is equal to क्या हो गया, टी एफ हो गया। ये इधर आके फोर हो जाएगा। तो फाइनली इसके अकॉर्डिंग अपन देखें तो सिक्सटी इज इक्वल टू क्या हो गया, फोर टी एफ हो गया। ये टू से कैंसिल हो जाएगा, ये थ्री और ये क्या हो गया टू, तो टी फाइनल कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू टी हो जाएगा। तो फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवन का अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो रहा है, ठीक है। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं। Spherical black body with a radius of twelve centimetre, इसका रेडियस का वैल्यू क्या है, are is equal to है twelve centimetre, twelve centimetre. Radiate से फोर फिफ्टी वॉट, पावर पी वन कितना है, फोर फिफ्टी है वॉट. It temperature T one की वैल्यू कितनी है, five hundred kelvin. If the radius of radius were half and temperature is doubled, the power of, देखो P जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है सरफेस एरिया के और T की पावर फोर के। सरफेस एरिया स्फेरिकल बॉडी के लिए क्या हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर, मतलब आर स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो P is directly proportional हो गया रेडियस के स्क्वायर और T की पावर फोर के। तो P1 by P two is equal to क्या हो जाएगा, ये रेडियस r और ये क्या है t, तो आर स्क्वायर टी की पावर फोर। अब देखो नेक्स्ट P2 के लिए क्या है, रेडियस को हाफ किया तो ये r by two का स्क्वायर इंटू टू टी का पावर फोर, ठीक है कि नहीं है। तो देखो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, टी स्क्वायर से टी स्क्वायर, टी की पावर फोर से टी की पावर फोर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन बाई टू की पावर फोर इंटू वन बाई टू की पावर टू, तो ये पावर टू कैंसिल हो जाएगा, टू बचेगा, तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। तो P2 is equal to क्या हो जाएगा, P2 is equal to ये फोर P1 के पास मल्टीप्लाई में आ जाएगा, फोर इंटू पी वन। तो P1 कितनी थी, four fifty watt, four fifty watt into four करेंगे तो कितना आंसर आ जाएगा, वन थाउजेंड एट हंड्रेड। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर ट्वेंटी एट में कौन सा करेक्ट जा रहा है, थर्ड आंसर करेक्ट हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में चलते हैं। देखो Question number 29, two rod A and B of different material are welded together as shown in figure. देखो यहाँ का टेम्परेचर आपने कितना बोल रखा है, टी वन टेम्परेचर, ठीक है, और यहाँ का टेम्परेचर क्या है, टी टू टेम्परेचर। तो यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग ये और ये रोड दोनों कैसे हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। Their thermal conductivity are K one and K two. तो पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर इक्विवेलेंट के इक्विवेलेंट जो होता है वो कितना होता है, K one plus K two by two होता है। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट इसके अकॉर्डिंग ट्वेंटी नाइन्थ का अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है, ट्वेंटी नाइन्थ का फोर्थ आंसर करेक्ट हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी पे अपन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या बोल रहा है, the power radiated by black body is P, it radiates, it radiates maximum energy at wavelength lambda naught. If temperature of black body is now changed so that it's it radiates maximum energy at wavelength three by four lambda naught, the power radiated by it become NP, the value of V N is. देखो सुनो, आपको वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ को ध्यान में रखना है। Lambda is directly lambda M maximum intensity के कॉरेस्पॉन्डिंग वेवलेंथ जो है लैम्डा एम वो टी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। तो पावर किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, टी की पावर फोर के। तो देखो यहाँ पे P1 by P two is equal to क्या हो जाएगा, T1 by T to की पावर फोर कर देंगे। और देखो यहां से हम बात करें T1 by T to को हम क्या बोल सकते हैं, lambda M two by lambda M one. तो lambda M two by lambda M one का पावर फोर कर देंगे। तो ये P1 P है और P2 कितनी है, NP is equal to lambda M two कितनी है, लैम्डा एम टू है three by four lambda naught, और लैम्डा वन कितनी थी, लैम्डा नॉट, ये इससे कैंसिल कर देंगे। तो यहां से इसकी पावर फोर करेंगे तो P से P क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो one by N is equal to क्या हो जाएगा, थ्री की power four, nine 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 eighty one, eighty one by two fifty six हो जाएगा। तो n is equal to कितना हो जाएगा, two fifty six by eighty one हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट जा रहा है, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो रहा है। तो थर्टी में आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं। A cup of coffee cools from 90 degree centigrade to 80 degree in T minute. देखो 90 टू 80 टी टाइम में कूल हो रहा है, ठंडा हो रहा है, तो 90 minus 80 by T is equal to K into 90 plus 80 by 2 minus क्या कर देंगे, टी नोट कर देंगे। ठीक है, रूम टेम्परेचर कितना है, 20 है, तो देखो ये 10 बाई टी हो जाएगा is equal to ये के हो गया, ये 170 बाई 2 हो जाएगा, तो 85 हो जाएगा, ये माइनस 20 हो जाएगा। ठीक है, रूम टेम्परेचर 20 है ना, तो ये कितना हो गया 65, तो ये क्या हो जाएगा 10 by T is equal to K into 65 हो जाएगा। 5 से ये 2 टाइम्स हो जाएगा और ये कितने टाइम्स हो जाएगा 13 टाइम। ठीक है, तो यहां से हम देख रहे हैं कि 2 बाई टी इंटू 13 ये किसके इक्वल आ रहा है, के के इक्वल आ रहा है। के की वैल्यू आ गई हमारे पास। अब क्या बोल रहे हैं, the time taken by similar coffee of coffee to cool from 80 to 60 degree centigrade at temperature at a room temperature same at 20 degree, room temperature 20 degree ही है, तो इस इंटरवल के लिए हम ये इक्वेशन बनाएंगे न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग के अकॉर्डिंग। तो 80 minus 60 by T days, time temperature कितना है T days, is equal to क्या हो जाएगा K 80 plus 60 by 2 minus क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा। ठीक है, तो ये 20 by T days is equal to K की वैल्यू क्या रखेंगे 2 बाई टी इंटू 13 रखेंगे, करेक्ट। और ये क्या हो जाएगा 70 हो जाएगा और माइनस कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अपन देखें तो ये कितना हो जाएगा 2 से ये क्या हो जाएगा 10 कैंसिल हो जाएगा और 10 टी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा 50 बाई 13 टी। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर दो, ये टी डेज जो है वो कितना आ जाएगा, टी डेज आ जाएगा 13 टी बाई 5 आ जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग 13 टी बाई 5 जो आ रहा है वो आ रहा है फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32 अपन देखते हैं। देखो the bulk modulus for an incompressible liquid is, इनकम्प्रेसिबल लिक्विड है, इसका मतलब क्या होगा डियर, चेंज इन वॉल्यूम आपको डेल we क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। तो bulk modulus beta is equal to क्या होता है, पी अपॉन में डेल we by we. ये जीरो रहेगा, इसका मतलब बल्क मॉडुलस जो रहेगा वो कितना रहेगा, इन्फिनिटी रहेगा। कंप्रेसिबिलिटी जो रहेगी वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, तो अपना आंसर जो रहेगा वो कितना रहेगा, इनफाइनाइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 देखते हैं। The Young's modulus of a wire of length L and radius R is Y. If the length is reduced to L by 2 and radius R by 2, then its Young's modulus. देखो यंग्स मॉडुलस जो होता है ये मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, ये इसकी डायमेंशंस पे डिपेंड नहीं करता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर अपन बात करें यंग्स मॉडुलस गामा है तो ये गामा ही रहेगा। तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, 33 में सेकंड आंसर करेक्ट जा रहा है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 देखते हैं अपन। The maximum, maximum load that a wire can sustain is W. If wire is cut to half its length, the maximum load it can sustain. देखो मैक्सिमम जो स्ट्रेस है, ब्रेकिंग स्ट्रेस जो है वो सिग्मा मैक्स जो है वो कितना हो जाएगा, एफ मैक्स बाई ए होता है। अगर हम क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज करते हैं तो सिग्मा इसका चेंज रहेगा। क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज नहीं कर रहे हैं हम, लेंथ चेंज कर रहे हैं, लेंथ पे डिपेंड नहीं करता, इसका मतलब क्या रहेगा, डब्ल्यू रहेगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना 34 में कौन सा फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, तो 34 का फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35 पे अपन चलते हैं। देखो 35 क्या बोल रहे हैं, Vessel of 1 into 10 raised to power minus 3 meter cube volume contain an oil. If a pressure of 1.2 into 10 raised to power 5 is applied on it, then volume is decreased by this. Then bulk modulus beta is equal to क्या होता है, minus P pressure by del V by V होता है। ठीक है, तो यहाँ से हम ये डिक्रीज जो है वो नेगेटिव होगा तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो हमारे पास बीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, P into V by del V का आप क्या कर देंगे, मोड रख लेंगे यहाँ पे। तो प्रेशर कितना है, pressure 1.2 into ten to power five into volume कितना है, 1 into ten to power minus three, और वॉल्यूम में डिक्रीज कितना है, 0.3 into ten to power minus three metre cube. Minus three से माइनस थ्री, ये पॉइंट से पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना हो गया, थ्री से ये फोर्टीन कैंसिल हो जाएगा तो कितना हो जाएगा फोर, तो ये four into ten to power five. अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? अपना आंसर करेक्ट हो रहा है सेकंड आंसर। थर्टी फाइव में अपना आंसर आ जाएगा सेकंड फाइव, सेकंड थर्टी फाइव में कौन सा आ जाएगा second. Next question number thirty six, the bulk modulus of water is this, the pressure required to increase the density of water by one percent. देखो percentage change in density del rho by rho into hundred की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, जीरो पॉइंट वन दे रखी है। तो del rho by rho fractional change in density कितनी हो जाएगी, जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन हो जाएगी। ठीक है, तो प्रेशर इंक्रीज कितना करना पड़ेगा आपको, डीपी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, beta into del rho by rho. तो ये कितना हो जाएगा, बीटा क्या है, बल्क मॉडुलस ये रहा, two into ten to power nine into zero point zero zero one, power three कम कर देंगे, सिक्स कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, two into ten power six. तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर थर्टी सिक्स में कौन सा हो जाएगा, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो थर्टी सिक्स का सेकंड आंसर अपन ने करेक्ट कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन अपन करेंगे। A uniform steel rod of cross section area A and length L is suspended so that it hang vertically. The stress at the middle point of a rod is. देखो ये क्या है, ये रोड है, इसको वर्टिकली आपने हैंग किया तो इसके मिडिल पॉइंट पे टेंशन जो रहेगा वो टेंशन क्या हो जाएगा, इतने लोअर पोर्शन मतलब हाफ जो रोड है इसका मास एम बाई टू और इंटू जी करेंगे तो ये वेट आ गया, तो टेंशन कितना हो गया एम जी बाई टू। तो स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस होता है फोर्स अपॉन में एरिया, तो टी बाई ए कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एम, एम को क्या रख सकते हैं, rho density into G into A into L करेंगे और ये <coughs> टू इंटू ए, ए से ए क्रॉस सेक्शन एरिया से कैंसिल हो जाएगा, one by two rho G L, first answer correct हो जाएगा। ठीक है, <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या बोल रहा है, the greatest length of steel wire that can hang, ये that can hang vertically without breaking, breaking stress of steel, steel is sigma max जो है वो कितना दे रखा है आपको, Eight into ten to power eight दे रखा है। तो सिग्मा क्या होता है, एफ बाई ए होता है। तो देखो ये जो स्टील की वायर है इसमें मैक्सिमम टेंशन कहां पे रहेगा, इस पॉइंट पे रहेगा। तो ये किसके इक्वल रहेगा, इसके वेट के इक्वल रहेगा। तो ये हम क्या बोल सकते हैं, एम जी हो जाएगा बाई क्या हो जाएगा, ए। एम को क्या रख सकते हैं, इसकी density into cross section area A into इसकी लेंथ एल अपॉन में जी इंटू ए कर देंगे। ए से ए क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो यहां से जो लेंथ रहेगी वो किसके इक्वल हो जाएगी, सिग्मा अपॉन में डी इंटू जी के इक्वल आ जाएगा। तो सिग्मा की value ten eight into ten to power eight दे रखा है, डी की वैल्यू डेंसिटी कितनी दे रखी है, eight into ten to power three दे रखी है, और जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी टेन। तो टेन और टेन टू पावर थ्री फोर हो जाएगा, ये पावर फोर बचेगी, एट से eight cancel, ten to power four हो जाएगा एल की वैल्यू। ठीक है, तो एल की मैक्सिमम जो वैल्यू है वो कितनी, टेन टू पावर फोर। अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा थर्टी एट में, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन, question number thirty nine. Two wire of same material have length L and R and two L and R by two. The ratio of their Young's modulus is. देखो इनकी दोनों की डायमेंशन डिफरेंट है लेकिन मटेरियल क्या है, सेम है। तो यंग्स मॉडुलस का जो रेशियो रहेगा वो क्या रहेगा, वन बाई वन रहेगा, क्योंकि मटेरियल की प्रॉपर्टी है तो ये सेम रहेगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी अपन देखते हैं। देखो identical spring of steel and copper are stretched by equal force, which more work will have to be done. देखो वर्क डन क्या होता है, one by two into F into del L होता है। ठीक है, फोर्स सेम है, इसका मतलब वर्क डन जो रहेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू रहेगा डेल एल के। ठीक है कि नहीं है? तो देखो डेल एल जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वन बाई गामा के। जिसका गामा ज्यादा होगा उसका डेल एल कम होगा, डेल एल कम होगा वर्क डन कम होगा। इसका मतलब गामा किसका ज्यादा है, स्टील का, स्टील का ज्यादा है तो इसका वर्क डन क्या होगा, कम होगा। तो इसके अकॉर्डिंग फोर्टी में फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो फोर्टी का आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है, फर्स्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन पे चलते हैं अपन। The stored elastic energy in wire of gamma Young's modulus will be. तो ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। तो इसमें हम डायरेक्ट फॉर्मूला है तो आंसर इसका थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा, तो थर्ड आंसर करेक्ट कर दो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू अपन देखते हैं।
42 क्या कह रहा है, if the ratio of length radius radii and Young's moduli of steel and brass wire in figure are A and B and C respectively. देखो सबसे पहले किसका, लेंथ का, तो लेंथ किसकी, पहले स्टील की बात करते हैं, steel and brass, L brass, ये क्या है, ए है। फिर इसके बाद में क्या है, रेडाई, तो आर स्टील अपॉन में R brass is equal to क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। और गामा किसका, स्टील का, और गामा किसका, ब्रास का, ये क्या है, इसका रेशियो है C. Ratio of increase in their length, तो increase in length del L is equal to क्या रहेगा dear, F into L by gamma into area, और एरिया को हम क्या बोल सकते हैं, पाई आर स्क्वायर। तो यहां से हम बोलें कि डेल एल किसका, स्टील का अपॉन में डेल एल किसका, ब्रास का, क्या हो जाएगा, फोर्स एफ किसका, स्टील का अपॉन में फोर्स किसके लिए, ब्रास के लिए, इनटू लेंथ किसका, स्टील का, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ना फोर्स और लेंथ के, तो ये क्या हो जाएगा, स्टील और लेंथ किसका, ब्रास का, ठीक है, और ये स्टील है ना। फिर देखो गामा के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो ये क्या हो जाएगा, गामा ब्रास अपॉन में गामा स्टील हो जाएगा, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं रेडियस की, तो रेडियस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इसका मतलब रेडियस ऑफ ब्रास अपॉन में रेडियस ऑफ स्टील का स्क्वायर हो जाएगा। <coughs> तो देखो स्टील कौन सा है, ये है, इस पे कितना फोर्स होगा, थ्री एम जी, ठीक है कि नहीं है, और ब्रास पे कितना फोर्स होगा, टू एम जी, तो इनका रेशियो क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू नहीं हो जाएगा क्या, तो ये तो थ्री बाई टू हो गया। और लेंथ का रेशियो क्या है, ए इंटू, इसका रेशियो क्या हो जाएगा, गामा, सॉरी ये क्या था, रेडाई था, रेडियस का जो रेशियो है उसका मतलब बी स्क्वायर, तो वन बाई बी स्क्वायर करना पड़ेगा अपने को, और गामा का जो रेशियो है वो क्या है, सी है, तो गामा वन बाई सी हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर जो करेक्ट हो रहा है वो कौन सा करेक्ट हो रहा है, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43 पे अपन चलते हैं। देखो Two soap bubbles of radii R1 and R2 equal to 4 centimeter and 5 centimeter are touching each other a common surface S1 and S2. S1 in figure, its radius will be. तो कॉमन रेडियस जो होती है वो क्या होती है, R1 R2 upon में R1 minus R2 होती है। तो ये 4 into five by five minus four कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, 43 में सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। Next question number 44, a thin metal disc of a radius R float on water surface and bend the surface downwards along the perpendicular making an angle theta, theta angle पे with the edge of the disc. If the disc displaces the weight of water W and surface tension of a water is T, then weight of metal disc is. तो देखो 2 पाई आर उसकी डिस्क का सरकमफ्रेंस हो जाएगा, तो फोर्स कितना होता है, tension into F is equal to क्या होता है, tension into length. Total length कितनी हो गई, 2 पाई आर. इसका कोस वाला कंपोनेंट रहेगा, इसका मतलब 2 pi r cos theta plus W और ऐड करेंगे तो इसका आंसर अपना कौन सा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये तो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45 अपन देखते हैं। Two parallel glass plate are dipped partially in the liquid of density of D, keeping them vertically. If the distance between the plates is x, surface tension of a liquid is T, the angle of contact is theta, then rise of liquid between the plate due to the capillary is. ये भी एक सरफेस टेंशन का फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, तो इसका डायरेक्ट आप आंसर बता सकते हो। जो h की वैल्यू है वो two T cos theta upon में एक्स डी जी होती है। ठीक है, तो 45 का आंसर कौन सा हो जाएगा डियर, 45 का आंसर हो जाएगा अपना सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट अपन बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 46 की। क्वेश्चन नंबर 46 क्या कह रहा है, two capillary tube of same diameter, diameter same है, इसका मतलब दोनों की रेडियस क्या रहेगी, सेम।
Are put vertically into two liquid respectively whose relative density are 0.8 and 0.6. Surface tension are 60 and 59 per centimeter respectively. The ratio of height liquid in two tube is taken, angle of contact is 0. देखो H is equal to क्या होता है, 2T cos theta by rho R into G होता है। कैपिलरी की हाइट यही होती है। आपको बोला थीटा जीरो डिग्री है तो cos की वैल्यू हो गई वन, तो ये तो कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट और डायमीटर सेम है, इसका मतलब ये भी क्या हो गया कांस्टेंट। तो h directly proportional हो गया किसके, t by rho के। तो यहां से हम बोले h1 by H2 वो क्या हो जाएगा, T1 by T2 into rho two by rho one हो जाएगा। तो T1 कितना है, 60 by 50 into rho two कितना है, 0.6, 0.6 बाई 0.8, पॉइंट से पॉइंट गया, ये थ्री टाइम्स, ये फोर टाइम्स, ये जीरो से जीरो गया, ये सिक्स थ्री टाइम्स हो जाएगा और ये टी टू टाइम्स, तो ये कितना हो जाएगा nine by ten. Nine by ten कौन सा आंसर करेक्ट हो रहा है, फोर्थ आंसर करेक्ट हो रहा है। ठीक है, तो अपना जो क्वेश्चन था 46, इसका आंसर सही बनता है अपना फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47 पे अपन चलते हैं। The correct curve between the height और depression H of liquid in a capillary tube and radius R. देखो H जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वन बाई are के, तो H और R के बीच में जो ग्राफ आएगा वो कुछ आएगा ऐसा, तो इसका आंसर सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48 पे चलते हैं। Question number 48, the correct shape of a liquid drop enclosed between two glass plate. देखो अगर अपन बात करें ग्लास प्लेट के लिए तो थीटा क्या रहेगा, अक्यूट रहेगा, अक्यूट रहेगा, इसका मतलब मैंने इसका शेप कुछ ऐसी आ जाएगी, तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, थीटा लेस देन क्या है, एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट की बात कर रहे हैं, वो क्या है, 90 डिग्री है। ठीक है, हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49 अपन देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 49 क्या कर रहा है, the surface tension of water is T, a water drop of radius r is split into n smaller drop each of radius r, work done in this process will be. देखो यहां पर अगर अपन बात करें वर्क डन की, तो वर्क डन क्या होता है, T into del A होता है। तो T is equal to क्या हो जाएगा, A two minus A one, correct. देखो टी, ये एन सिमिलर ड्रॉप में स्प्लिट कर रहा है, तो एक ड्रॉप का सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, 4 पाई स्मॉल आर स्क्वायर, तो एन का कितना हो जाएगा, n into 4 pi small r square minus पहले कितना था, 4 पाई कैपिटल आर स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ से 4 पाई आप कॉमन ले लेंगे, ये टी हो जाएगा, अंदर यहाँ पे क्या बचा, n into R square minus R की पावर 2। एक काम करो आप आर से ऊपर और आर से नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, work done is equal to 4 pi T into N into R square minus R की पावर 3 बाई are. अब देखो इस इक्वेशन में कुछ वैल्यू पुट करते हैं तो आपको पता है वॉल्यूम कंजर्व रहेगा, इसका मतलब पहले इनिशियल वॉल्यूम कितना था, 4 बाई 3 पाई आर क्यूब, तो किसके इक्वल हो जाएगा, एन इंटू स्मॉल ड्रॉप का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, 4 by 3 pi small r cube. ठीक है, तो यहाँ से अगर अपन बात करें एन की वैल्यू 4 पाई से 4 पाई कैंसिल कर दो, एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर की पावर 3 बाई स्मॉल are की पावर 3। तो एन की वैल्यू यहाँ पे रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, 4 पाई टी आर की पावर 3 बाई स्मॉल are की power 3 into small r square minus R की पावर 3 बाई are. तो देखो ये पावर 3 से ये कैंसिल हो जाएगा तो केवल एक आर नीचे बचेगा, आर की पावर 3 कॉमन ले लो तो ये क्या आ जाएगा, 4 पाई आर की power 3 into T 1 by small r minus 1 by capital R, ये वर्क डन रहेगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है डियर, थर्ड आंसर करेक्ट हो रहा है। तो 49 में कौन सा हो गया, थर्ड हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 50, क्वेश्चन नंबर 50 क्या बोल रहा है, A 10 centimeter long wire is placed horizontally on surface of water is gently pulled away with force of this to keep the wire in equilibrium. तो F is equal to क्या होता है, T into L होता है। तो T surface tension is equal to क्या हो जाएगा, F by L। F कितना है डियर, 2 into ten to power minus two, और लेंथ कितनी है 10 centimetre, 10 into ten to power minus two, minus two से माइनस टू कैंसिल, 0.2 अपना आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अपना आंसर फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51 अपन देखते हैं। देखो spherical small solid ball is dropped in viscous liquid. Its journey in liquid is best represented in the following figure. देखो विस्कस लिक्विड के अंदर स्फीयर जब भी मोशन करता है तो पहले इनिशियली उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होती है और इन वेलोसिटी इंक्रीज होने की वजह से विस्कस फोर्स इंक्रीज होता है। तो फाइनली कुछ एक टाइम बाद में जो है वो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ चलने लगेगा। तो ये इंक्रीजिंग होने के बाद में ये देखो कांस्टेंट हो जाएगा, तो ये ग्राफ अपना कौन सा बी ग्राफ सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 50 टू देखते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 52 क्या कह रहा है, a solid ball of density half that of water falls freely under the gravity from height of air. देखो ये क्या है, वाटर है, कितनी हाइट से आपने रिलीज किया डियर, एच हाइट से। एच की वैल्यू कितनी है, 19.6। यहाँ पे वेलोसिटी v जो रहेगी वो कितनी हो जाएगी, रूट टू जी एच, तो ये कितना हो जाएगा, root of two into nine point eight into nineteen point six. तो ये नाइन पॉइंट एट इंटू टू कितना हो जाएगा, 19.6, 19.6 रूट से बाहर आ जाएगा, तो ये 19.6 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से आया। ठीक है, अब देखो इसके अंदर जो जब ये बॉल मोशन करेगी तो अब इसका रिटार्डेशन कितना होगा वो अपन देखेंगे। तो इसके ऊपर रिटार्डेशन कितना रहेगा, देखो इधर की तरफ भी अपथ्रस्ट फोर्स लगेगा v into, अब लिक्विड की इसकी डेंसिटी मान लो कितनी है, रो है, और लिक्विड की डेंसिटी कितनी है, टू रो मान लो आप, तो v into two rho into g, और नीचे की तरफ इसका वेट रहेगा, तो वेट क्या होता है, मास इंटू जी, तो मास क्या हो जाएगा, v into rho into g. तो नेट फोर्स किधर हो जाएगा, अपवर्ड डायरेक्शन में, जो कि रिटार्डेशन है, जिसकी वजह से ए रिटार्डेशन होगा, वो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ नेट बाई एम कर देंगे। तो एफ नेट कितना हो जाएगा, two V rho g minus V rho g, तो वी रो जी हो जाएगा, और मास से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो मास क्या हो जाएगा, एम, तो V into rho into g upon में v into rho. Body की डेंसिटी क्या थी, रो, ये कैंसिल हो जाएगा, कितना आया, जी। इसका मतलब रिटार्डेशन इसमें क्या है, जी सेम, और इसमें एक्सेलरेशन इधर की तरफ ए इज इक्वल टू क्या था, जी था, तो इसका मतलब रिटार्डेशन सेम प्रोड्यूस हुआ है, इसका मतलब सेम डिस्टेंस ये ट्रेवल करके ये रुकेगा। तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, 19.6, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53 अपन देखते हैं। A sample of metal wax 210 gram in weight air, weight in air क्या आ रहा है, 210, वेट इन वाटर कितना हो गया, 180, ठीक है, और वेट इन अननोन लिक्विड कितना है, 120 ग्राम है। अब देखो क्या कह रहा है ये, density of metal, density of metal अगर अपन देखें, डेंसिटी ऑफ मेटल कितना हो जाएगा, weight in weight of metal in air upon में weight in air minus weight in water. तो ये कितना हो जाएगा, 210 बाई 210 माइनस 180, कितना हो जाएगा 210 बाई 30, कितना हो जाएगा 7। ये रिलेटिव डेंसिटी आई है किसकी, रिलेटिव डेंसिटी। रिलेटिव डेंसिटी का जो मैग्नीट्यूड होता है वो सीजीएस में, अ, उसकी वैल्यू होगी एब्सोल्यूट डेंसिटी की। तो एब्सोल्यूट डेंसिटी अगर देखें मेटल की तो वो कितनी आ जाएगी, 7 रिलेटिव डेंसिटी आया ना, तो 7 अपना आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54 पे अपन चलते हैं। देखो, two substance of density rho 1 and rho 2 are mixed in equal volume, then relative density of mixture is 10. When they are mixed in equal masses, the relative density of mixture is 7.5. Then value of rho 1 and rho 2 is. तो देखो ये एक बड़ा ही सिंपल कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। अगर अपन बात करें रो मिक्स की, तो ये क्या होता है, M one upon in plus M two upon में V one plus V two, mixture का टोटल मास टोटल वॉल्यूम। अब देखो पहले क्या किया है, इक्वल वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या है, इक्वल है, तो मास को क्या रख सकते हैं, rho one into V plus rho two into V by V plus V. ठीक है, we to we हो जाएगा, तो ये rho one plus rho two by क्या हो गया, टू हो गया। ये कितना आ रहा है, 10 यूनिट आ रहा है, 10। तो यहाँ से rho one plus rho two is equal to कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद में अगर अपन बात करें, अगर मा-, वॉल्यूम सेम नहीं लेते हैं और क्या लेते हैं, मास सेम लेते हैं, when they are mixed in equal mass, M क्या है, सेम है, एम सेम होता है, इसका मतलब रो मिक्स कितना होता है डियर, रो मिक्स जो होता है वो 2 rho one rho two by rho one plus rho two होता है। ठीक है ना, तो यहाँ से अगर अपन बात करें रो मिक्स की, तो रो मिक्स कितना आ रहा है, 7.5 is equal to 2 into Rho one into rho two upon में rho one plus rho two. Seven point five is equal to two into rho one rho two upon में क्या हो जाएगा, rho one plus rho two की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, ट्वेंटी से ये टू कैंसिल हो जाएगा टेन, और टेन इधर आके सेवेंटी फाइव हो गया, is equal to rho one rho two हो गया। ठीक है कि नहीं है। अब इसके बाद में अगर अपन बात करें रो वन की, तो रो वन कितना हो जाएगा seventy five by rho two हो जाएगा। ठीक है, ये वैल्यू आप क्या करोगे, इसमें पुट कर दो, तो ये क्या हो जाएगा seventy five by rho two plus rho two is equal to क्या हो जाएगा ट्वेंटी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो रो टू की वैल्यू आ जाएगी, रो टू की वैल्यू इसमें रखेंगे तो रो वन की वैल्यू आ जाएगी। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर जो आएगा वो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, फिफ्टी फोर का आंसर जो करेक्ट हो रहा है वो आएगा फर्स्ट आंसर फिफ्टीन और फाइव। ठीक है, तो अपना आंसर जो है फिफ्टी फोर में कितना आ जाएगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव देखते हैं। When at rest a liquid stand at a same level in the tube shown in figure, but it's indicated a height difference h अगर when system is given as an acceleration a towards the right, here h is equal to। देखो जब इसको a acceleration से हम एक्सेलरेट करेंगे ना तो क्या होगा, ये हम non inertial frame of reference में आ गए, इसके ऊपर आ गए। ऑब्जर्वर कहाँ है, इस यूट्यूब पे। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या है, नॉन इनर्शियल। तो इसके ऊपर सूडो फोर्स लगेगा, तो इस पोर्शन पे जो सूडो फोर्स लगेगा वो तो इससे क्या हो जाएगा, नॉर्मल रिएक्शन से कैंसिल हो जाएगा, और इस पोर्शन में भी नॉर्मल रिएक्शन से कैंसिल हो जाएगा, लेकिन इतने पोर्शन पे जो सूडो फोर्स लगेगा ना, इसके अंदर जो लिक्विड रखा हुआ है हॉरिजॉन्टल ट्यूब के अंदर, इस पे सूडो फोर्स जो लगेगा ना, उसकी वजह से ये लिक्विड इधर की तरफ जाने की कोशिश करेगा। तो इसको बैलेंस कौन करेगा, इसका जो ये प्रेशर डिफरेंस है, यही तो एक्स्ट्रा हाइट जो है एच, इसका प्रेशर डिफरेंस की वजह से जो फोर्स लगेगा वही बैलेंस करेगा। तो फोर्स इसकी वजह से कितना लगेगा, del P into cross section area A, ये किसके इक्वल हो जाएगा, एम ए। डेल पी कितना हो जाएगा, rho g H into A is equal to M कितना, इतने ट्यूब हॉरिजॉन्टल ट्यूब के अंदर जो मास है उसी का के ऊपर फोर्स कंसिडर करना है। तो ये क्या हो जाएगा, इसकी लेंथ है एल इंटू इसका क्रॉस सेक्शन एरिया ए, ये वॉल्यूम हो जाएगा, इंटू इसकी डेंसिटी रो ले लो और ये ए हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पे देखो रो और ए से रो और ए कैंसिल हो गया, तो एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एच इज इक्वल टू हो जाएगा A into L by G. तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स अपन देखते हैं। As shown in figure, Water squirt horizontally out to, of two small hole in the side of cylinder and two stream strike ground at same point. If hole Q is at height h, ये देखो ये कितनी हाइट पे है, स्मॉल h, ठीक है, हाँ, above the ground, level of water is capital H, कितनी हाइट तक, h height तक। The above ground stand at a height h above the ground, then height of P above the ground level. देखो क्योंकि हाइट h है ना ग्राउंड से, इसको वाटर लेवल की जो सरफेस है वहां से h depth में बनाएंगे ना, तो दोनों की r क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो ये हाइट कितनी हो जाएगी ग्राउंड से, capital H minus small h नहीं हो जाएगी क्या? तो आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57 अपन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 क्या बोल रहा है, A lead sphere of mass m fall in viscous liquid with a terminal velocity v naught. पहले मास क्या था, m था, और इसकी वेलोसिटी, टर्मिनल वेलोसिटी क्या थी, v naught. Another lead sphere, मतलब डेंसिटी क्या है डियर, सेम है, of mass 8m will fall through the same liquid. तो देखो यहाँ पे हम यूं कह सकते हैं कि टर्मिनल वेलोसिटी जो है वो रेडियस के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी। <clears throat> तो मास को 8 टाइम्स करेंगे तो रेडियस कितने टाइम्स हो जाएगी, 2 टाइम्स हो जाएगी। कैसे, डेंसिटी तो क्या है भाई m1 by m2 is equal to क्या हो जाएगा, रो दोनों में सेम है तो v1 by v2, रो से रो क्या कैंसिल हो गया, और ये क्या हो जाएगा 4 बाई थ्री पाई are one की power three, four by three pi R two की पावर थ्री। ये किसके इक्वल हो जाएगा, एम वन और एम टू का रेशियो क्या है वन बाई एट, तो R one by R two का रेशियो जो रहेगा वो क्या हो जाएगा वन बाई एट की पावर वन बाई थ्री कर दो, तो ये वन बाई टू नहीं आ जाएगा क्या। चलो तो are to जो है वो कितना हो गया, टू are one नहीं हो गया क्या, टू are one हो गया। इसका मतलब वी टी जो टू है वो कितना हो जाएगा, two into V T, sorry two, इसको अपन देखते हैं, देखो वी टी जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आर स्क्वायर होता है, तो इसको अपन ट्वाइस करेंगे तो टू की पावर टू कितना हो जाएगा, फोर टाइम्स, तो वी टी डैश जो है वो कितना हो जाएगा, फोर इंटू वी टी हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58 अपन देखते हैं। 58 क्या कह रहा है, radius of a soap bubble is R, surface tension of soap bubble, soap solution is T, then with the increasing the temperature, T constant है, इसका मतलब चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या रहेगा, जीरो रहेगा। How much energy will be needed to double its radius, तो रेडियस को डबल करने में हमें कितना वर्क डन करना पड़ेगा वो ही एनर्जी रिक्वायर्ड हो जाएगी। तो W is equal to क्या होता है, T into del A होता है।
करेक्ट। तो देखो टी इंटू, देखो यहाँ पे क्या है, सोप बबल है, सोप बबल में और फिल्म में क्या होती है, दो रेडियस, दो सरफेस होती है, फ्री सरफेस। तो टू इंटू डेल ए लेना पड़ेगा अपने को, डेल ए, तो ये क्या हो जाएगा two into T into A two, A two कितना हो जाएगा फोर पाई इंटू रेडियस को ट्वाइस कर दिया तो टू are का square minus four pi R square, ठीक है। तो ये four into four pi R square minus four pi R square, ये क्या हो गया टू टी, तो फोर में से वन गया तो थ्री बचा, three into two six, six into four कितना हो जाएगा twelve pi R square into T हो जाएगा। तो ट्वेंटी फोर, सॉरी सॉरी देखो ये क्या हो जाएगा three into four pi R square, four into three twelve है, ट्वेल्व इंटू टू कितना हो जाएगा टू टी, तो ये ट्वेंटी फोर आ जाएगा, twenty four pi R square into T हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर फोर्थ आंसर करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं। The excess pressure inside one soap bubble is 3 times then inside second soap bubble, then the ratio of their surface area. देखो डेल पी जो है एक्सेस ऑफ प्रेशर है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है आर के, तो डेल पी वन अपॉन में del P two is equal to क्या हो जाएगा आर टू अपॉन में आर वन, तो डेल पी वन अपॉन में del P two one by three है, तो आर वन अपॉन में are to कितना हो जाएगा three by one. Surface area क्या होता है A directly proportional to R square, इसका मतलब इसका रेशियो क्या हो जाएगा नाइन बाई वन, ठीक है। तो नाइन बाई वन के अकॉर्डिंग अपन आंसर देखेंगे तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा वन बाई नाइन, अपना फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अपन 60 देखते हैं। 60 बड़ा सिंपल डायमेंशन का क्वेश्चन है। अगर अपन बात करें which one of the following represent the correct dimension of quantity x। X को कैसे डिफाइन कर रहे हैं, विस्कोसिटी कोएफिशिएंट और डेंसिटी की रेशियो से। देखो विस्कोसिटी का डायमेंशन और डेंसिटी का डायमेंशन अपन पुट करेंगे और रेशियो फाइंड आउट करेंगे तो x की डायमेंशन अपना आंसर आएगा second, M zero L two T minus two, तो 60 का आंसर हो जाएगा सेकंड आंसर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61 देखते हैं अपन। देखो pressure inside, pressure inside soap bubble are 1.01 and 1.02 ATM। देखो एक सोप बबल ये है, एक सोप बबल ये है, इसमें अंदर प्रेशर कितना है 1.01 एटीएम और इसमें कितना है 1.02 एटीएम। बाहर प्रेशर कितना होता है 1 एटीएम एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो इसके लिए डेल पी की वैल्यू 1 की कितनी है 0.01 और डेल पी टू की वैल्यू कितनी है 0.02, तो यहाँ 0.02, ठीक है। तो यहाँ से अगर अपन देखें del P one by del P two का रेशियो जो है वो कितना आएगा वन बाई टू आएगा, ठीक है। तो रेशियो जो है, रेडियस का रेशियो डेल पी जो है वो क्या होता है directly proportional to one by R. One by R हो गया, इसका मतलब del P one by del P two जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा R two by R one, वो कितना हो जाएगा वन बाई टू के इक्वल। तो R one by R two कितना हो जाएगा two by one. Volume V one by V two का रेशियो जो रहेगा वो R one by R two की पावर थ्री के रहेगा, तो टू बाई वन का पावर थ्री करेंगे तो कितना हो जाएगा एट बाई वन आ जाएगा। तो अब आंसर कौन सा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 62 पे चलते हैं अपन। देखो a spherical drop of water has radius 1 mm. If surface tension of water is this, difference of pressure between inside and outside press, pressure. देखो ड्रॉप है तो ड्रॉप के लिए excess of pressure del P कितना होता है टू टी अपॉन में आर नहीं होता है क्या? तो टू इंटू टी कितना है seventy into ten to power minus three newton per metre और रेडियस कितना है वन एम एम, मतलब वन की power one into ten to power minus three. Minus three से ये पावर माइनस थ्री वाला कैंसिल हो जाएगा, ये क्या आंसर आ जाएगा excess of pressure del P is equal to 140 newton per metre square. हमने सारी वैल्यूज ऐसा ही में लिया तो ऐसा ही में आंसर आ जाएगा। तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा 62 में 62 का आंसर हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63 अपन देखते हैं। देखो if the pressure at half way the depth of lake is equal to two by three pressure at the bottom of the lake, what is the depth of lake. देखो ये लेक है, इसकी टोटल डेप्थ कितनी है कैपिटल एच है। यहाँ पे सरफेस पे पी नोट प्रेशर हो जाएगा, एच बाई टू डेप्थ पे इसका प्रेशर कितना हो जाएगा, सपोज that P one हो जाएगा rho P naught plus rho g H by two, और डेप्थ पे कितना हो जाएगा P two which is equal to P naught plus rho g H. Total depth H के इक्वल कर दो। आपको रिलेशन दे रखा है पी वन जो है एच बाई टू डेप्थ पे, ये क्या है टू बाई थ्री टाइम्स है pressure at depth P two के। तो पी वन क्या हो जाएगा P naught plus rho g H by two is equal to two by three into P naught plus rho g h. अब थ्री को इधर ले आओ तो three P naught plus three by two rho g h is equal to two P naught plus two rho g h. ये टू में से थ्री, टू को आप इस थ्री में से माइनस करेंगे तो ये पी नॉट बचेगा इज इक्वल टू ये टू रो जी एच है, ये थ्री बाई टू माइनस हो जाएगा तो कितना बचेगा, rho g h by two हो जाएगा, करेक्ट। तो यहां से एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, two P naught by rho g, यही तो रहेगा। इसको इधर ले आओ डिवाइड में और टू ऊपर मल्टीप्लाई में हो जाएगा, two into ten S to power five by rho कितना होता है ten S to power three into ten, four से फाइव कैंसिल हो जाएगा, टेन बचेगा, टेन इंटू टू कितना हो जाएगा ट्वेंटी मीटर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है डियर, one into ten S to power five. तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर पे चलते हैं अपन। देखो density of ice is rho and water is this, what will be the decrease in volume. देखो वॉल्यूम ऑफ आइस कितना हो जाएगा, mass m by rho, volume of water कितना हो जाएगा, we by sigma, ठीक है। तो डिक्रीज इन वॉल्यूम क्या हो जाएगा, del V is equal to V ice minus V water अपन कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, m by rho minus m by sigma, m common ले लेंगे, one by rho minus one by sigma, इसके अकॉर्डिंग आंसर कौन सा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर थर्ड हो गया तो सिक्सटी फोर में थर्ड आंसर आ जाएगा, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखते हैं अपन। देखो ये क्या बोल रहा है, an incompressible liquid flow through a horizontal tube as shown in figure for following figure, then velocity v of the liquid. देखो भाई एक चीज क्लियर है यहाँ पे, जितना वॉल्यूम यूनिट टाइम में यहां से एंटर करेगा उतना ही वॉल्यूम यहां से लीव करेगा। प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी यही बोलती है, ठीक है। तो प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी के अकॉर्डिंग यहां पे वॉल्यूम फ्लो रेट कितना हो जाएगा, ए इंटू वेलोसिटी कितनी है थ्री is equal to ये कितना हो जाएगा A into V two plus one point five A into V. ये थ्री ए हो गया, ये we to कितना है, we to है थ्री, वन पॉइंट फाइव मतलब थ्री बाई टू, तो three by two A plus three by two A into क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा।
तो देखो डियर, डियर यहाँ पे थ्री को कॉमन ले, कॉमन लेके इस थ्री से कैंसिल कर दे तो ये क्या हो जाएगा, a is equal to A by two plus A into V by two. तो ये ए बाई टू हो जाएगा इधर माइनस होके, ये कितना हो गया A by two is equal to V, A by two से ए बाई टू कैंसिल हो जाएगा, we is equal to कितना हो जाएगा वन। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो सिक्सटी फाइव में कौन सा आंसर आ रहा है, सिक्सटी फाइव में थर्ड आंसर करेक्ट है, सही है। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स अपन देखते हैं। देखो A metallic wire of density D is lying horizontally on the surface of water. The maximum radius of wire so that it may not sink. देखो ये वायर है, ये यहाँ पे इक्विलिब्रियम में है, फ्लोट कर रहा है, तो इसका मतलब इसका वेट जो है W वो सरफेस टेंशन की वजह से जो फोर्स लग रहा है उसको बैलेंस कर रहा है, तो two T into L force हो जाएगा, क्योंकि एक इधर की तरफ ऐसे और एक इसके इस वाले सरफेस पे, दोनों सरफेस हो गए ना, तो M G is equal to क्या हो जाएगा two T into L. M को क्या रखेंगे, pi R square cross section area into length L into D, इसका क्या हो गया density into G is equal to two L into T. L से एल को कैंसिल कर दो तो R square is equal to क्या हो जाएगा two T by pi into D into G. तो यहां से आर जो होएगा वो कितना हो जाएगा root of two T upon में पाई डी जी। तो इसके अकॉर्डिंग अपना answer two T pi D G first answer correct हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन पे अपन चलते हैं। A cube float in water, one by three part is outside the surface of water. देखो पहले वाटर के अंदर बात कर रहे हैं अपन, तो वाटर में फ्लोट कर रहा है मतलब वर्टिकल इक्विलिब्रियम है, तो वर्टिकल इक्विलिब्रियम है तो mg किसके इक्वल हो जाएगा, V immersed into rho water into g। तो देखो v by three outside है तो इनसाइड कितना हो जाएगा v minus v by three, तो टू we by three, तो two v by three into rho water into g हो जाएगा। ये इसके mg को बैलेंस कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अब देखो इस क्यूब को हम किसमें, लिक्विड में बात करते हैं, तो लिक्विड में ये फ्लोट कर रहा है, इसका मतलब वर्टिकल इक्विलिब्रियम बनाएंगे तो इसका वेट किससे बैलेंस होगा, V immersed किसमें, लिक्विड में, ये किसमें था वाटर में, into rho liquid into g। ये क्या बोल रहा है, three by four part is outside, three by four part outside है तो इनसाइड कितना हो जाएगा V minus three V by four, तो ये we by four आ जाएगा, V by four into rho liquid into g, M G को बैलेंस कर रहा है ये। देखो इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को दोनों को कंपेयर कर लो आप, तो ये क्या हो जाएगा Two V by three into rho water into G is equal to V by four into rho liquid into G. G से जी क्या कर दोगे, कैंसिल कर दोगे, वी से वी को कैंसिल कर दो। आपको क्या चाहिए, रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड। तो रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड क्या हो जाएगा, rho L by rho water. तो आप रो वाटर को इधर ले आओ तो 4 इधर आके eight by three, eight by three, first answer correct हो जाएगा। ठीक है, next question number 68, if atmospheric pressure is PA, then pressure at depth H below the surface of liquid density rho open to surface is. तो H depth पे प्रेशर जो देखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, P is equal to P naught plus rho G H. तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, first answer, sorry third answer correct हो जाएगा। ठीक है, हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69 अपन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 क्या बोल रहा है, a long wood mass 120 kg float in water, the weight that can be put on the raft to make it just sink should be. Density of wood आपको गिवन है, तो देखो वॉल्यूम ऑफ वुड कितना हो जाएगा, 120 केजी मास है और 600 से डिवाइड करेंगे 0 और ये 62 टाइम्स और ये 10 टाइम्स, तो ये 0.2 मीटर क्यूब इसका वॉल्यूम हो गया। कंप्लीटली ये सिंक्ड है और इसके ऊपर हमने ये क्या रखा, एम मास रखा, ये 120 केजी है और ये यहाँ पे वर्टिकल इक्विलिब्रियम जस्ट सिंक मतलब वर्टिकल इक्विलिब्रियम बनाओ आप कंप्लीटली इमर्स्ड होने की कंडीशन में, तो इसका वेट 120 प्लस एम इंटू जी किसके इक्वल हो जाएगा, V into rho water into G. Immersed volume completely immersed है, इसका मतलब कंप्लीट ले लेंगे, तो ये 120 plus small m into 10 is equal to V कितना हो जाएगा, 0.2 इंटू 1000 इंटू 10 कर देंगे, 10 से ये 10 कैंसिल हो जाएगा और एक जीरो से ये पॉइंट कैंसिल हो गया, ये कितना हो गया 200 और ये 120 प्लस एम हो गया, ये इधर जाके माइनस होगा तो एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 80 आ जाएगी। तो 80 के अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70 अपन देखते हैं। देखो the fraction of floating object of volume V naught and density D naught above the surface of liquid of a density D। ठीक है, तो फ्लोटिंग, फ्लोटिंग का मतलब क्या हुआ, vertical equilibrium. Vertical equilibrium means weight जो है वो किसके, अपथ्रस्ट के इक्वल रहेगा। तो वेट क्या होता है, mg, और ये क्या रहेगा, V immersed into rho liquid into G करेंगे आप। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम कितना है, we not into density कितनी है, डी नॉट, जी से आप जी कैंसिल कर दो, और ये इमर्ज्ड वॉल्यूम इनटू लिक्विड की डेंसिटी कितनी है, डी है। तो fraction of immerse V I upon में we not कितना हो जाएगा, इसको इधर ले जाओ तो ये क्या हो जाएगा, डी नॉट बाई डी हो जाएगा। तो आउटसाइड फ्रैक्शन कितना हो जाएगा, 1 minus outside fraction, 1 minus D naught by D. तो इसके according D minus D naught by क्या हो जाएगा, D, D minus D naught by D, कितना आंसर आ रहा है, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 70 का अपना आंसर जो है वो थर्ड आंसर ही करेक्ट हो रहा है। ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 71 पे चलते हैं अपन। A block of wood weighs 4 Newton in air and 3 Newton in immersed in liquid. The buoyant force in Newton. देखो buoyant force जो होता है लॉस इन वेट नहीं होता है क्या, तो 4 माइनस से 3 कितना 1 न्यूटन रहेगा। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर 71 में कौन सा हो जाएगा, 71 का सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72 पे अपन चलते हैं। देखो अब देखो ये क्या कह रहा है, a capillary glass tube records a rise of 20 centimetre when dipped into water. Water में डिप कर रहे हैं तो कितनी हाइट तक राइज कर रहा है, 20 centimetre. When area of cross section of tube is reduced to half, the former value of water will rise to a height. देखो h डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है 1 बाई are, ठीक है, तो h1 by h2 जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, R2 by R1 के इक्वल हो जाएगा। आपने क्या बोला कि A1 upon में A2, area को हाफ कर दिया तो ये 1 बाई टू हो जाएगा, सॉरी 2 बाई वन, 2 बाई 1 हो जाएगा। एरिया को हम क्या रख सकते हैं, R1 by R2 का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो गया, 2 बाई 1। तो R1 by R2 is equal to कितना हो जाएगा, रूट टू बाई वन हो जाएगा। तो देखो यहां से H1 by H2 is equal to क्या होता है, R2 by R1, R2 by R1 क्या हो जाएगा, 1 बाई रूट टू। तो H2 is equal to क्या हो जाएगा, H1 by into root two. तो H2 is equal to कितना हो जाएगा, H2 is equal to ये 20, H1 की value into root two, twenty root two, अपना फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 72 का कौन सा हो जाएगा, 72 का फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73 अपन देखते हैं।
A large tank filled with a water height h, it to be emptied through a small hole at bottom. The ratio of time taken for level of water to h to h by 2. First half और सेकंड हाफ में जो रेशियो होता है वो कितना होता है, रूट टू माइनस वन के इक्वल रहेगा। तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, next question number 74. A cylinder of height 20 meter is completely filled with water. The velocity of efflux of water in meter per second through a small hole on the side wall of a near bottom. तो देखो V is equal to क्या होता है, रूट टू जी एच होता है। तो 2 इंटू टेन इंटू ट्वेंटी का रूट करेंगे तो ये 20 20 कितना हो जाएगा, 20 मीटर पर सेकंड अपना आंसर हो जाएगा। तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75, a capillary tube dipped vertically in water then water rise up to h। देखो ये क्या है, वाटर है, इसमें ये कैपिलरी आपने वर्टिकली इमर्स किया तो कितनी हाइट तक, h height तक राइज कर रहा है। जब इसको वर्टिकल के साथ में आपने क्या किया, 60 डिग्री पे इंक्लाइंड कर दिया, तो भी देखो इसका वर्टिकल हाइट जो रहेगा ना वो तो ये तो सरफेस से कितना रहेगा, h ही रहेगा, लेकिन लिक्विड कितनी एल लेंथ में हो गया ना, ठीक है। तो देखो ये h हो गया और ये क्या हो गया L, और ये एंगल कितना है 60 डिग्री। तो h और L में रिलेशन क्या हो जाएगा, कोस थीटा। तो cos 60 degree is equal to base h upon में L, तो L is equal to क्या हो जाएगा, h upon में वन बाई टू, टू ऊपर आ जाएगा टू एच। तो h की वैल्यू 2 सेंटीमीटर है, इसका मतलब 4 सेंटीमीटर अपना आंसर हो जाएगा। 75 में अपना आंसर कितना हो जाएगा, 75 का सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, next question number 76, for the arrangement shown in figure what is the density of oil. देखो इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 15 mm है। इसकी यहां से लेंथ क्या है 130, तो इसकी हाइट कितनी हो जाएगी, 150 mm नहीं हो जाएगी क्या? तो आपको पता है rho 1 H one is equal to क्या होता है, रो टू एच टू होता है। तो यहाँ पे ऑयल की height 150 mm into rho oil is equal to rho two कितना है, वाटर है ना, तो वाटर की डेंसिटी 1000 इंटू हाइट कितनी है 135 mm। ठीक है, तो रो ऑयल कितना हो जाएगा, ऑयल हो जाएगा 135 इंटू वन थाउजेंड बाई क्या कर देंगे अपन, डिवाइड करेंगे 150 से, तो अपने आंसर आएगा 900। आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, सेकंड आंसर। 76 का क्या आ जाएगा, सेकंड हो जाएगा करेक्ट। ठीक है, next question number 77, two soap bubble of radius 3 centimeter and 4 centimeter combined in vacuum and make a single bubble, then radius r of this bubble. तो r is equal to क्या होता है, root of r1 square plus r2 square. तो r1 की वैल्यू कितनी है, 3, तो 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। तो r की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5 सेंटीमीटर हो जाएगी। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, 77 में थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78 पे चलते हैं। A body radiate 5 watt energy at temperature 400 Kelvin. If temperature is increased to 400 Kelvin, sorry 1600 Kelvin, then it radiate the energy. देखो पहले 400 था तो ये 1600 हो गया, इसका मतलब टेम्परेचर क्या कर दिया है आपने, टी डैश जो है वो 4 टाइम्स कर दिया है। और आपको पता है पी जो है वो पावर रेडिएशन की जो होती है वो टेम्परेचर की पावर 4 के होता है। इसका मतलब 4 की पावर 4, इसका मतलब P2 जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, 256। मीन्स हम यूँ कह सकते हैं कि 4 की पावर 4 टाइम्स हो जाएगी पहले की पावर P1 की। तो ये 256 इंटू क्या कर देंगे, 5 करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी 1280, 1280 वॉट आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना 78 में कौन सा सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलो next question number 79, two star S1 and S2 radiate maximum energy at 360 nanometer, lambda max first star के लिए 1 कितनी है, 360 नैनोमीटर है, और लैम्बडा मैक्स मैक्सिमम एनर्जी जो मिलेगी वो 480 नैनोमीटर के अकॉर्डिंग, तो ये कितना है, 480 नैनोमीटर हो गया। Ratio of their absolute temperature, तो प्यारे बच्चों वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या बोलता है, टेम्परेचर जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, लैम्बडा एम के। तो यहाँ से हम यूँ बोले कि ratio of temperature, absolute temperature T one by T two is equal to क्या हो जाएगा, lambda max two by lambda max one. तो लैम्बडा मैक्स 2 कितना है, 480 बाई 360, तो ये 4 बाई 3 आंसर आ जाएगा। तो अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा 79 में, 79 का आंसर हो जाएगा सेकंड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, next question number 80, next question number 80 क्या बोल रहा है देखो, a metal of rod, a metal rod of length 2 metre has cross section area 2A and S A as shown in figure. The end are maintained at temperature 170 degree centigrade tem-, centigrade temperature. The temperature at middle point. यहाँ पे देखो ये 2 मीटर डिस्टेंस लेंथ दे रखी है आपको, यहाँ पे मीटर मिसिंग है, खैर कोई दिक्कत नहीं है, वो डायग्राम में अपने को क्लियर हो रहा है। तो देखो सीरीज में ये क्या होता है, एच हीट करंट सेम होती है, तो H one is equal to क्या रहेगा, एच टू। ये क्या होता है, K into हीट करंट इसमें क्या हो जाएगी, K into इसका cross section area two A into temperature difference कितना हो जाएगा, 100 माइनस टी। यहाँ का टेम्परेचर आप टी कंसीडर कर लो सी पॉइंट का, अपॉन में इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, L is equal to K, material same है तो के सेम रहेगा, into cross section area A है, इंटू क्या हो जाएगा टी माइनस सेवेंटी, ये टेम्परेचर डिफरेंस हो गया, अपॉन में एल, एल से एल दोनों की लेंथ क्या है सेम है, कैंसिल कर दो, के से के, ए से ए कैंसिल हो जाएगा। तो देखो इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, 200 minus two T is equal to T minus seventy, ये इधर आके 270 बनेगा और ये इधर आके थ्री टी बनेगा। टी से की वैल्यू देखेंगे तो 3 से डिवाइड कर दो, 270 by three is equal to कितना हो जाएगा 90। इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 80 में अपना आंसर आ रहा है थर्ड, ठीक है। Next question number 81, the curve between maximum emission wavelength lambda m of radiation and absolute temperature. Wien's displacement law क्या बोलता है, lambda m into T is equal to क्या होता है, कांस्टेंट होता है ना। इसका मतलब लैम्डा m जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया वन बाई टी के। तो ग्राफ जो है वो लैम्डा m और टी के बीच में कौन सा ग्राफ हो जाएगा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 81 का अपना आंसर आ रहा है थर्ड, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82। 82 क्या बोल रहा है, three rod made of same material and having same cross section area but different length 10 centimeter, 20 centimeter and 30 centimeter are joined as shown in figure. The temperature of junction. Junction का टेम्परेचर मान लो आप कितना है, टी है। तो यहाँ पे अपन क्या किरचॉफ्स लॉ लगाते हैं। मान लो इधर से हीट आई एच वन, इधर जाएगी हीट करंट एच टू और इधर जाएगी एच थ्री। आपको पता है incoming heat current is equal to outgoing heat current, तो H one is equal to क्या हो जाएगा, H two plus H three हो जाएगा। तो एच वन कितना हो जाएगा, 30 माइनस टी, ये तो टेम्परेचर डिफरेंस हो गया, बाई आर, आर क्या रहेगा, length 30 into cross section, material क्या है, सेम मटेरियल और सेम क्रॉस सेक्शन एरिया, इसका मतलब के ए दोनों के लिए, सबके लिए क्या लेना है, सेम ही लेना है, is equal to K A, इसका टेम्परेचर डिफरेंस क्या हो जाएगा एच टू के लिए टी माइनस ट्वेंटी और बाई लेंथ कितनी हो जाएगी twenty plus K into A into T minus ten upon में कितना हो जाएगा टेन। देखो के ए से तो के ए क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। आप वन बाई टेन तीनों साइड से कॉमन लेके वन बाई टेन से कैंसिल कर दो, तो ये क्या हो जाएगा thirty minus T by three is equal to T minus twenty by two plus T minus ten, ये हो जाएगा। अब क्या करोगे, टू एलसीएम ले लो, टू एलसीएम लेंगे तो ये टी माइनस ट्वेंटी प्लस ये टू टी माइनस ट्वेंटी, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा thirty minus T by three. तो इसको सॉल्व करेंगे, टू इधर आ जाएगा तो ये कितना हो जाएगा sixty minus two T, correct, is equal to ये देखो थ्री टी हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा नाइन टी हो जाएगा, ठीक है, माइनस ट्वेंटी ट्वेंटी कितना हो जाएगा फोर्टी, फोर्टी इंटू थ्री कितना हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी हो जाएगा, करेक्ट। तो ये इधर आके वन एट्टी हो जाएगा is equal to ये कितना इलेवन टी हो जाएगा, तो टी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा वन एट्टी बाई इलेवन हो जाएगा, तो वन, तो ये कितना बचेगा सेवन सेवेंटी, तो सिक्सटीन पॉइंट फोर, तो सिक्सटीन पॉइंट फोर इसके अकॉर्डिंग अप्रोक्सीमेट आंसर जो है वो थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 82 में अपना आंसर कौन सा जा रहा है, थर्ड आंसर करेक्ट हो रहा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83 पे अपन चलते हैं। देखो two identical rod of same metal are welded end to end as shown in figure 1, 20 calorie of heat flow through it in 4 minutes. If we rod are welded as shown in figure 2, same amount of heat will flow, flow through the rod. तो यहाँ पे क्या करना है, देखो टेम्परेचर डिफरेंस दोनों के लिए क्या है, सेम है, दोनों ही सिचुएशन में डेल टी क्या है, डेल टी 100 है इसमें भी और इसमें भी कितना है, डेल टी 100 है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड है, डेल टी सेम हो गया, ठीक है। तो आप एक चीज देखो, इस रोड का रेजिस्टेंस कितना है, मान लो आर, इसका रेजिस्टेंस कितना है आर, तो सीरीज में रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा R S is equal to two R, हाँ है ना, और पैरेलल में R P is equal to कितना हो जाएगा आर बाई टू, क्लियर। तो यहाँ पर देखा जाए तो आर पी पैरेलल कॉम्बिनेशन का जो रेजिस्टेंस है वो सीरीज का कितना है वन बाई फोर टाइम्स है, कितना है वन बाई फोर टाइम्स हो गया है, फोर टाइम्स हो गया है। तो आप देखो हीट करंट क्या होती है, H is equal to del T by R होता है।
डेल टी कांस्टेंट है टेम्परेचर डिफरेंस, इसका मतलब एच डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो गया, वन बाई आर, ठीक है। तो एच टू जो है वो कितनी हो जाएगी, फोर इंटू एच हो जाएगी, फोर टाइम्स हो जाएगी। भाई रेजिस्टेंस पैरेलल कॉम्बिनेशन से वन बाई फोर टाइम्स हो गया ना, वन बाई फोर टाइम्स हो गया तो करंट क्या हो जाएगी, हीट करंट फोर टाइम्स इंक्रीज हो जाएगी, फोर टाइम्स इंक्रीज हो जाएगी तो Q is equal to क्या होता है, H into T होता है, हाँ है ना। तो यहाँ पे Q क्या है, सेम है, इसका मतलब टाइम जो रहेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा वन बाई एच के, सेम अमाउंट हीट की बात कर रहा है तो Q constant ले लो, तो टाइम जो है वन बाई एच, तो टाइम जो हो जाएगा वो हीट करंट फोर टाइम्स इंक्रीज हो गई है तो टाइम कितना हो जाएगा one by four T dash is equal to क्या हो जाएगा one by four of T. T पहले कितना था, फोर मिनट था, तो फोर बाई वन कितना हो जाएगा, फोर बाई फोर कितना हो जाएगा, वन मिनट हो जाएगा। देखो पहले टाइम जो दे रखा था वो फोर था तो वन बाई फोर, तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं अपन, देखो question number 84, three rods of same dimension are arranged as shown in figure, they have thermal conductivity K1, K2, K3. The point P, Q are maintained at a same temperature difference. देखो for the heat flow at a same rate along PQR, PQR इधर से और PQ इस पाथ से, दोनों से हीट फ्लो सेम होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो देखो heat T current T H is equal to क्या होता है, डेल टी बाई आर। दोनों पाथ के लिए डेल टी तो क्या है, सेम रहेगा, टेम्परेचर डिफरेंस सेम है, तो एच सेम तभी रहेगा जब दोनों का रेजिस्टेंस सेम रहेगा। तो H1 is equal to क्या है, H2 तभी रहेगा जब R1 is equal to R2 रहेगा, ठीक है। तो इसका रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, R1 ऊपर वाले का, R क्या होता है, लेंथ L बाई इसका इक्विवेलेंट के, के क्या हो जाएगा, अच्छा नहीं, इसकी लेंथ जो है वो देखो, इसकी लेंथ R1 के लिए हम जो डिफाइन कर रहे हैं लेंथ टू एल हो जाएगी, टू एल और two K one K two upon में के वन प्लस के टू, ये सीरीज कॉम्बिनेशन के लिए इक्विवेलेंट के हो गया, और into cross section area A क्या रहेगा, सेम रहेगा। और इसके लिए are to के लिए हम इसको डिफाइन कर रहे हैं तो इसकी लेंथ हो जाएगी एल और क्रॉस सेक्शन एरिया ए, और इसका equivalent capacitance sorry thermal conductivity कितनी है इसकी, के थ्री है। ए से ए कैंसिल कर दो, एल से एल गया, टू से टू गया, तो के थ्री is equal to क्या हो गया, के वन के टू अपॉन में के वन प्लस के टू। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर कौन सा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85 पे अपन चलते हैं। देखो देखो इसका टेम्परेचर 1 का जो है वो कितना हो जाएगा, T1 जो है वो हो जाएगा, एब्सोल्यूट टेम्परेचर आप देखो केल्विन के अंदर T1 is equal to 273 plus 27, 300 kelvin, और T2 कितना हो जाएगा 270 प्लस 300 कितना हो जाएगा 600 केल्विन। ठीक है, अब देखो एरिया अंडर कर्व A जो रहेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा T की पावर 4 के, तो A2 upon में A1 is equal to क्या हो जाएगा, T2 upon में T1 की पावर 4 के इक्वल हो जाएगा। तो देखो ये कितना है 600 बाई 300, इसका पावर 4 करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 2 की पावर 2 बाई 1 की पावर 4 कितना हो जाएगा 16। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा डियर, 16 बाई 1, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 85 का अपना आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 86 अपन देखते हैं। देखो 86, a black body radiate 3 joule per square centimetre per second when it its temperature is 127 degree centigrade. तो पहले इसका टेम्परेचर T1 कितना है 127 प्लस 273 कितना हो जाएगा 400 केल्विन हो जाएगा। How much heat will radiate per square centimeter per second when its temperature is T2 कितना हो गया है 527 प्लस 273 कितना हो जाएगा 800 केल्विन। इसका मतलब T2 by T1 का जो रेशियो है वो कितना हो गया 2 बाई 1 हो गया। और पावर जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है T की पावर 4 के, तो P2 upon में P1 is equal to क्या हो जाएगा T2 upon में T1 की पावर 4 कर देंगे। तो ये 2 बाई 1 की पावर 4 करेंगे तो कितना हो जाएगा 16, तो P2 is equal to क्या हो जाएगा 16 इंटू P1। P1 कितनी थी 3, तो 3 इंटू 16 कितना हो जाएगा 48। तो अपना आंसर कितना हो जाएगा 86 का अपना आंसर फोर्थ आंसर करेक्ट हो रहा है। ठीक है, next question number 87, two large hole are cut into a metal sheet. If this is heated, distance between AB ये और BC ये। देखो किसी भी बॉडी को आप हीट करेंगे तो उसका एक्सपेंशन होता है। एक्सपेंशन होता है तो आप उसको ये समझो कि उसके ऊपर हर एक दो पॉइंट के बीच का सेपरेशन जो है वो क्या होता है, इंक्रीज होता है, हर एक दो पॉइंट के बीच में। तो इन दोनों के बीच का ये सेपरेशन भी इंक्रीज होगा और ये सेपरेशन भी क्या होगा, इंक्रीज होगा, बोथ will increase. अपना आंसर कौन सा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो 87 में कौन सा आंसर आ रहा है, फर्स्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88, bimetallic strip is heated, it will, देखो बाईमेटालिक स्ट्रिप है, ये और ये, इसका अल्फा वन है, इसका क्या है, अल्फा टू है। जिसका अल्फा ज्यादा होगा, दोनों की लेंथ तो अभी क्या है देखो सेम ही है, और टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो डेल टी भी सेम आएगा। तो change in length del L is equal to क्या होता है, alpha into L into delta T होता है। जिसका अल्फा ज्यादा होगा उसकी लेंथ में इंक्रीमेंट ज्यादा होगा, अल्फा जिसका ज्यादा होगा उसमें एक्सपेंशन ज्यादा होगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अपन आंसर दे देंगे, bend towards the metal with lower thermal expansion. ठीक है जी, अगर मान लो अल्फा कम है तो इसकी लेंथ में इंक्रीमेंट कम होगा, इसका मतलब ये कुछ ऐसे बेंड हो जाएगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 89 अपन देखेंगे, if liquid with coefficient of volume expansion is gamma, ठीक है, filled in container of material having the coefficient of linear expansion alpha, if the liquid overflow, liquid overflow हो रहा है, इसका मतलब अपीरेंट चेंज इन वॉल्यूम जो है वो लिक्विड का क्या मिलना चाहिए आपको, पॉजिटिव मिलना चाहिए। ठीक है, या यूँ कहें कि चेंज इन वॉल्यूम जो है लिक्विड का as compare to change in volume, absolute change in volume of container जो है उससे ज्यादा होना चाहिए। ठीक है, तो वो del V is equal to क्या होता है, gamma into V into delta T. Change in temperature तो दोनों के लिए क्या रहेंगे, रखेंगे सेम। वॉल्यूम हमने इनिशियली क्या रखा है वो कंप्लीटली फिल्ड है, इसका मतलब we same हो गया। डेल we ज्यादा किसके लिए मिलेगा, जिसका गामा ज्यादा होगा। ठीक है, तो गामा लिक्विड का गामा है और जो कंटेनर है उसका मटेरियल का गामा क्या हो जाएगा, थ्री अल्फा। तो थ्री अल्फा जो है उससे ज्यादा होना चाहिए गामा की वैल्यू। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा। If I is the moment of inertia of solid body having alpha coefficient of linear expansion, then the change in I corresponding to small change in temperature. देखो भाई, टेम्परेचर को चेंज करेंगे तो मास तो कांस्टेंट रहेगा बॉडी का, इसका मतलब moment of inertia directly proportional रहेगा आर स्क्वायर के। बात समझ में आई? तो यहाँ से देखा जाए तो डेल I upon में आई की वैल्यू जो रहेगी वो किसके इक्वल हो जाएगी, two into del R by R हो जाएगी, करेक्ट। चलो देखो, del R change in dimension या रेडियस वो किसके इक्वल हो जाएगी, alpha into R into delta T हो जाएगा। ठीक है, तो डेल आर बाई are की वैल्यू हमारे पास यहाँ से अल्फा इंटू डेल्टा टी आ गया। ये वैल्यू आप क्या करोगे, यहाँ पे पुट कर दो, तो del I by I is equal to क्या हो जाएगा, two into Del R by R की value alpha into delta T कर दोगे, आई इधर आ जाएगा, तो डेल आई क्या हो जाएगा, two into alpha into I into delta T, तो two alpha I delta T, इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलो तो बच्चों ये अपना पेपर सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। Thank you.